हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है नमन और आप देखना शुरू कर चुके हैं एक बार फिर से current affairs by Kamlaksh Jha YouTube channel. जैसे कि आपको पता है कि लास्ट सेशन में हमने जो है वो वन वीक के Current Affairs जो है वो डिस्कस किए थे और आज की वीडियो में हम फर्स्ट जनवरी से सेवन जनवरी के बीच जितने भी Current Affairs हुए हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे और उनसे जितने भी क्वेश्चन आंसर आपके वनडे Exams में बन सकते हैं उन सभी के बारे में डिस्कशन करेंगे। इसके अलावा आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, भले ही वो वनडे ना हो, जैसे पीसीएस हो गया आपका और भी कई Exams हैं, तो उनके लिए भी आपका जो भी करंट से क्वेश्चन बनता है उन सभी के लिए यहाँ पे Prepration करवाई जाती है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप निश्चिंत हो जाइए कि आपको करंट से कोई भी क्वेश्चन अलग से प्रिपेयर करने की ज़रूरत होगी। करंट के अलावा स्टैटिक के भी कई सारे क्वेश्चन जो हमने ऐड किए हुए थे लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था कि हर दस क्वेश्चन के बाद एक स्लाइड देंगे जिसमें पाँच क्वेश्चन होंगे और वो आपके कहीं ना कहीं करंट और स्टैटिक से मिलते जुलते होंगे, जिसमें आपकी प्रैक्टिस भी होती चलेगी। ठीक है, तो आज उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे और आज उसमें कुछ अलग से हमने ऐड किया है उसके बारे में भी हम बताएंगे। ठीक है, तो अगर और एक चीज़ बता दूं कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको जो है वो करंट के सेक्शन से आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है आपके गवर्नमेंट Exams में। ठीक, चलिए, अगर आप ये पीडीएफ का पेड पैकेज लेना चाहते हैं तो ओनली फिफ्टी रुपीज़ में हमने आपको ये पीडीएफ का पेड पैकेज बताया था इसके बारे में। और इसको लेने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, आपको सर के फेसबुक के जो अकाउंट है उसमें फेसबुक अकाउंट है उसमें आपको मैसेज करना है और इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेनी है। इसके अलावा अगर आप टेलीग्राम पे हैं तो टेलीग्राम पे भी current affairs by Kamlaksh Jha आपको सर्च करना है और वहाँ पे जाके सर से इन्फॉर्मेशन ले लेनी है कि इस पीडीएफ के पेड पैकेज को ज्वाइन कैसे करना है। पेड पैकेज ज्वाइन करने में क्या होगा कि ये आपको पीडीएफ एज it is मिल जाएगी, आपको कोई नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। हमने आपको सारी इन्फॉर्मेशन पीडीएफ में आपको दे रखी है। अगर आप नहीं लेना चाहते हैं तो ठीक है, आप इस वीडियो को कंटिन्यूस फॉलो करिए, आपको कोई भी क्वेश्चन करंट से बाहर नहीं जाने देंगे हम। ठीक है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीकेंड पे ये वीडियो आपको प्रोवाइड होती है। इन फ्यूचर हम आपको वनडे एग्जाम से रिलेटेड और भी कई सारी जो है वो चीज़ें प्रोवाइड करवाने वाले हैं। ठीक है, पीडीएफ के पेड पैकेज को ज्वाइन कैसे करना है, स्टेप्स ये आपको दी हैं। इसके अलावा ये आपको नंबर भी दिया है, इससे भी कॉन्टैक्ट करके आप कॉन्टैक्ट करना मतलब मैसेज करिएगा, कॉल रिसीव नहीं होंगी। इससे भी आपको ये पेड पैकेज के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। ठीक है, बिना देर करते हुए शुरू करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आपका क्या है, देखिए मैं आपको पहले बता देता हूँ कि आपकी प्रैक्टिस कैसे होगी। इस सेशन में आपको ये जो क्वेश्चन है इसके बाद चार ऑप्शन मिलेंगे। आपको क्या करना है, एक पेन पेपर लेके बैठना है और आपको क्वेश्चन रीड करना है। रीड करने के बाद वीडियो को पॉज कर दीजिए, क्वेश्चन को रीड करिए, आपको जो आंसर सही लग रहा है, ठीक है, और टिक कर लीजिए। देखिए ये नहीं है कि ऐसा कई बार होता है कि आप अंधी चुक्की मार देते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आप अंधी चुक्की भी मार रहे हैं तो भी कोई बात नहीं, आप लिखते चलिए। जब मैं आपको राइट आंसर बताऊंगा तो आप उसको क्रॉस करके राइट आंसर लिख दीजिएगा अगर आपका आंसर गलत होता है। इससे क्या होगा कि अगर हम क्वेश्चंस को गलत करते हैं तो आपने कहीं ना कहीं ये देखा होगा कि क्वेश्चन को गलत करने के बाद जब हमारे सामने कोई नया क्वेश्चन आता है, सही क्वेश्चन उसका सही आंसर आता है, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं दिमाग में ज़्यादा याद रहती हैं और ठीक है। तो इसमें क्या होगा, वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन को रीड करिए, क्वेश्चन को रीड करने के बाद आंसर टिक करिए। जब मैं आपको सही आंसर बताऊंगा तो आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा और भी कई इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है, वो भी नोट करते रहिएगा। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बोला था कि कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कमेंट सेक्शन में कुछ लोगों ने, आ, कुछ स्टूडेंट्स ने बताया है कि वीडियो की क्वालिटी जो है वो थ्री सिक्सटी पे उनको सही से नहीं दिख रही, तो आज मैंने क्वालिटी इंक्रीज़ करी हुई है। और क्या करूँगा मैं, जहाँ पे मेरे को लगेगा ये इंपॉर्टेंट है तो वहाँ मैं आपको जूम इन कर दूँगा, जिससे क्या है आपको प्रॉपर दिख सके, ठीक है। और एक नई स्लाइड हम लोगों ने शुरू करी थी कि हर दस क्वेश्चन के बाद, देखिए ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको पहले इसलिए बता रहा हूँ कि वीडियो में फिर जब एक बार फ्लो शुरू होता है पढ़ाने का तो बीच में प्रॉब्लम ना हो, फ्लो टूटे ना, और कोई भी चीज़ इस तरह की चीज़ मैं ना आपको बताऊं कि जो आपके लिए बेनिफिशियल ना हो, तो इसलिए सारी चीज़ें मैं पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो दस क्वेश्चन के बाद आपको एक स्लाइड मिलेगी, स्लाइड में पांच क्वेश्चन होंगे जो करंट के होंगे, स्टैटिक के होंगे, जो आपके Exams के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। और मैंने बोला था लास्ट वीडियो में कि जो भी इसके सही क्वेश्चन बताएगा, लास्ट में हमारी शायद तीन स्लाइडें थी आ, हर दस क्वेश्चन के बाद, और उनके सही आंसर जो भी हमें बताएगा तो उसका हम नाम बोलेंगे, आ, नाम लेंगे इस वीडियो में। तो आज लास्ट वीडियो में एक स्टूडेंट थी, उनकी आईडी मेरे को क्लियर नहीं है, लेकिन आईडी में जो नाम लिखा था उस नाम को मैं बताऊंगा वीडियो के लास्ट में, ठीक है। और भी कई चीज़ें हैं जो आपके इस वीडियो में है, वो आप लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। चलिए, क्या है, Ministry of Defence recently signed an agreement with which of these to supply ten Lynx U two G F C S. ये क्या है भाई, ये आपकी जो नेवी है उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये इक्विपमेंट एक तरह से, ठीक है, कि वहाँ पे वो अपना काम कैसे कर सकती है। तो इसके लिए साइन किसके साथ एग्रीमेंट किया है, आपको ये चार ऑप्शन है और इन चार ऑप्शन में आपको राइट आंसर बताना है। तो राइट आंसर क्या है, बी ई एल यानी भारत इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ठीक। ये होगी आपकी क्वेश्चन की इन्फॉर्मेशन। और अब मैं बताता हूँ आपको जो अलग से इन्फॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं लेके आया हूँ आपके लिए वो, ठीक। अच्छा, ये रही आपकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, एडिशनल इन्फॉर्मेशन। अच्छा, अब यहाँ पे क्या है कि कई बच्चों को लगेगा इंपॉर्टेंट है तो जूम करने की आवश्यकता है। मैंने आपको बताया कि ये आप वीडियो को पॉज करिए, ये इन्फॉर्मेशन रीड कर लीजिएगा, आपके Exams में जो इंपॉर्टेंट होने वाली वो मैं आपको बता देता हूँ। ये रही वो इन्फॉर्मेशन, ठीक। यहाँ पे क्या पूछेगा आपको, बेल के बारे में पूछेगा, यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, तो हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु में है, फाउंडेशन इसकी नाइनटीन फिफ्टी फोर में हुई थी और चेयरमैन और एमडी इसके एम वी गोत्मामा हैं, ठीक। अच्छा, एच एल के बारे में पूछेगा, एच एल की इन्फॉर्मेशन ये रही आपके लिए। एच एल का फाउंडेशन किसने की थी, वालचंद हीराचंद ने की थी। फाउंडेशन कब हुई थी, तेईस December उन्नीस सौ चालीस में। हेडक्वार्टर कहाँ है, बेंगलुरु में है। और इस समय चेयरमैन और एमडी कौन है आपके, श्री आर माधवन इसके चेयरमैन और एमडी हैं, ठीक। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं आपके डीआरडीओ के बारे में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि डीआरडीओ फाउंडेशन कब हुई, नाइनटीन फिफ्टी एट में हुई, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और जी सतीश रेड्डी आपके कौन है, हेड हैं इसके ही डीआरडीओ के। अब एक बात ये याद रखिएगा कि डीआरडीओ के हेड पूछे जाते हैं आपसे कि वैज्ञानिक सलाहकार कौन है, तो रक्षा मंत्रालय के वैज्ञानिक सलाहकार इन्हीं डीआरडीओ के जो हेड है इन्हीं को माना जाता है। नेक्स्ट आपके लिए अगर पूछता है तो इसरो के बारे में पूछता है, ठीक। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु में है। फाउंडेशन फाउंडर कौन है, इसकी स्थापना किसने की थी? तो विक्रम साराभाई ने की थी। डायरेक्टर्स के कौन है? तो के शिवान है। एक चीज़ याद रखिएगा एडिशनली इन्फॉर्मेशन के रूप में, आपसे अगर पूछा जाता है कि किसका कार्यकाल बढ़ाया गया है तो अगर आपके ऑप्शन दे देता है, अगर उसमें इसरो है तो इसरो के जो डायरेक्टर हैं यानी के सिवान है, इसका इनका भी कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ाया गया है एडिशनली, मतलब ये रिटायर होने वाले थे, इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है, ठीक। इस्टेब्लिशमेंट के बारे में पूछता है कि कब इस्टेब्लिश हुआ था इसरो आपका, तो 15 अगस्त 1969 हुई थी। ये भारत की स्पेस एजेंसी है, ये याद रखिएगा। मैंने आपको कई कंट्री की स्पेस एजेंसी याद कराई है, कौन कौन सी? C S A, Canada Canadian space agency, JAXA Japan की स्पेस एजेंसी का नाम है, नासा आपकी अमेरिकन स्पेस एजेंसी का नाम है, रॉस कॉस्मॉस आपकी रशिया की स्पेस एजेंसी का नाम है, ठीक। ये आपके लिए हो गई एडिशनल इन्फॉर्मेशन। चलिए अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बन रहा है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई थी? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन इससे क्या बनने वाला है कि योजना कब लॉन्च हुई थी। अगर आपसे पूछता है कब लॉन्च हुई थी तो ये 1 मई 2016 में। देखिए आप मार्कर को ज़्यादा मत देखिएगा क्योंकि इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है, इसलिए ज़्यादा अच्छे से नहीं लिख पाता है, ठीक। 1 मई 2016 को इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई, मतलब ये शुरू हुई थी योजना, ठीक। किसके किस मिनिस्ट्री के द्वारा चालू की जाती? तो ministry of petroleum and natural gas के द्वारा ये शुरू की जाती, मतलब चलाई जाती है, ठीक है। ये लागू की गई थी। कौन कौन सी कौन सी? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। इसके द्वारा क्या किया जाता था? इसके द्वारा गरीब परिवारों को मुफ्त में सिलेंडर बांटा बांटा जाता था, ठीक है। चलिए और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैंने दे दी। हाँ, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मैं आपको जूम इन कर देता हूँ, ठीक। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है क्या कि who is the current minister of petroleum and natural gas, तो ये कौन है? आपके धर्मेंद्र प्रधान है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाता है कि what is the tag line of Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की जो टैग लाइन है वो क्या है? स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन, यानी स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन इसकी टैग लाइन है। किसकी? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में वापस आ जाते हैं। देखिए मैं आपको जूम इन कर दे रहा हूँ, अगर आपको फिर से कोई प्रॉब्लम होती है तो आप फिर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आएंगे। जैसा कि लास्ट वीडियो में कुछ लोगों ने बोला था कि उनको वीडियो 360 पे नहीं चल रही है, तो हमने आज वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज़ करी हुई है, जहाँ हमें लगेगा वहाँ पे हम जूम इन भी कर देंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर गलत डल गया मेरे से, मेरे को लग रहा है, हाँ कि वो था और ये 3 होना चाहिए। चलिए कोई नहीं। Recently Kisan Kalyan mission launched in which of these state, इनमें से किस राज्य में अभी किसान कल्याण मिशन शुरू किया गया है?
जल्दी से आंसर करिए। आंसर क्या करना है आपको, वीडियो को पॉज करना है, आंसर करिए। मतलब मैं आपसे खुद से बोल रहा हूँ कि आप खुद से आंसर करिए अपने पास जो पेन पेपर लेके बैठे हो आप। देखिए अगर आप रिलीजियस इनको फॉलो करोगे और क्वेश्चंस को तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा आपके Exams में, आपको याद रहेंगी, लिखी लिखाई चीज़ें बहुत जल्दी याद होती हैं भाई। चलिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका यूपी। ठीक, उत्तर प्रदेश ने किसान कल्याण मिशन शुरू किया था। अच्छा अच्छा लागू कब से हुआ, तो ये लागू होगा छः जनवरी से, छः जनवरी 2021 से। होगा क्या इसमें, देखिए तीन सप्ताह का प्रोग्राम है ये, और 75 आपको पता होगा अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में सबसे ज़्यादा ज़िले किस राज्य में है, तो ये उत्तर प्रदेश ही है। सबसे ज़्यादा आबादी पूछेगा तो उत्तर प्रदेश की ही है। ठीक है, पचहत्तर जिलों के प्रत्येक विकास खंड में ये जो है वो योजना जो है वो ये स्कीम चलाई जाएगी। तीन सप्ताह का प्रोग्राम है, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसमें किसानों के बारे में कि उनकी आय कैसे दुगनी होती है और उनको कृषि क्षेत्र में किस तरह से अवेयरनेस फैलाई जाए, जागरूकता दी जाए किसानों को, इन सब चीज़ों के बारे में बताया गया है। ठीक है, मतलब बताया जाएगा। ठीक, कैपिटल के बारे में पूछता है तो कैपिटल इसकी क्या है, लखनऊ है। गवर्नर आनंदीबेन पटेल। पॉपुलेशन आपको देखनी है, पॉपुलेशन से क्वेश्चन नहीं आता है लेकिन मैंने डाल दी, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ है। ठीक, अच्छा आपसे यहाँ पे एडिशनल क्वेश्चन मैंने आपको दिया है कि अगर आपसे पूछता है यूपी दिवस यानी उत्तर प्रदेश दिवस या यूपी फाउंडेशन डे, उत्तर प्रदेश की स्थापना का अगर पूछता है तो यहाँ पे 24 जनवरी को स्थापना हुई थी, यानी 24 जनवरी Uttar Pradesh day also referred to as UP Diwas और उत्तर प्रदेश दिवस in Hindi is celebrated as a foundation day of Indian state Uttar Pradesh. ठीक, फाउंडेशन उत्तर प्रदेश की पूछता है तो 24 जनवरी को हुई थी। Next question, which of these recently released digital payment index, इनमें से हाल ही में किसने डिजिटल भुगतान सूचकांक जारी किया है? किसने जारी किया है भाई? आईआरडीए ने, आरबीआई ने, एलआईसी ने या इनमें से किसी ने नहीं? देखिए मैंने आपको बताया था आईआरडीए के बारे में। आई, आज आईआरडीए से कुछ क्वेश्चन हैं और आपको जल्दी से आंसर करना है। चलिए, अच्छा ये होता क्या है मैं आपको पहले बता देता हूँ कि ये भाई डिजिटल पेमेंट इंडेक्स होता क्या है एक्चुअल में। ये डिजिटल पेमेंट इंडेक्स क्या है भाई कि ये कैशलेस, जितने भी आप कैशलेस ट्रांजेक्शन करते हो, आपको पता होगा कैशलेस ट्रांजेक्शन मतलब डेबिट कार्ड से करते हो या आप गूगल पे वगैरह से जितने भी ट्रांजेक्शन करते हो वो कैशलेस ट्रांजेक्शन के अंदर काउंट होते हैं। तो कैशलेस ट्रांजेक्शन की जो ग्रोथ है कि कितने ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, कितने कैश हो रहे हैं और कितने कैशलेस हो रहे हैं, तो इन सभी की जो मेजरमेंट होती है वो इसके अंदर होती है। ठीक है, मतलब डिजिटल पेमेंट इंडेक्स के अंदर मेजरमेंट होती है किसकी, कैशलेस ट्रांजेक्शन की ग्रोथ की। ठीक, ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। और इसको, इसका सूचकांक यानी इंडेक्स जारी किसने किया है, तो ये आपको राइट आंसर पता होना चाहिए, आरबीआई ने जारी किया है ये इंडेक्स। ठीक, अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है तो आपको आंसर कर देना है कि आरबीआई के द्वारा कैशलेस ये आपका जो डिजिटल पेमेंट इंडेक्स है ये जारी किया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, ये आपको मैंने इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दी। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ये आपको जाना चाहिए, ठीक। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि भारत के जो पहले रिजर्व बैंक के गवर्नर थे तो ये कौन थे, तो सर ओसबॉर्न स्मिथ थे। यहाँ पे आपको हिंदी में भी कंटेंट प्रोवाइड करवा दीजिए गया है। देखिए ये इन्फॉर्मेशन क्यों ज़्यादा हो जाती है कि मेरे को लगता है कि आपसे कुछ छूटना नहीं चाहिए, इसलिए ये इन्फॉर्मेशन इतनी ज़्यादा हो जाती है और एक ही पेज में मैं एक ही स्लाइड में इसको कवर करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। चलिए, अगर आपसे पूछता है कि इस समय वर्तमान गवर्नर कौन है, तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए वर्तमान गवर्नर कौन है, आरबीआई के शक्तिकांत दास हैं। अगर आपसे पूछता है कि किस मतलब कितने बार के हैं, ये कौन से नंबर के हैं, तो ये पच्चीसवें गवर्नर हैं, ठीक है, पच्चीसवें गवर्नर हैं। और ये कब से कार्यकाल में थे, तो December 2018 से इनको ये पदभार मिला था, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए next, what is the full form of A U B, यानी ए यू बी का फुल फॉर्म क्या है, ये आप देख रहे होंगे यहाँ पे, और मैंने आपको लगा दिया हुआ है ये फिगर, आप देख सकते हैं। तो इससे आपको अंदाज़ा लग रहा होगा शायद, अगर नहीं लग रहा है तो कोई बात नहीं, आपको आंसर करना है। ऑटोनॉमस अंडर वाटर व्हीकल या ऑटोमेटेड यूनिवर्सल व्हीकल या automatic under water vehicle, right answer क्या है भाई इसका, जल्दी से आंसर करिए। इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, option number E. A U V का फुल फॉर्म क्या है भाई, ऑटोनॉमस अंडर वाटर व्हीकल। अब ये क्वेश्चन आपको क्यों पढ़ना पड़ा ये भी जान लीजिए। देखिए अभी आ, बहुत ज़्यादा ये खबर फैली भी थी, आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही होगी। आपने अगर करंट की, अगर आप न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हो तो वहाँ पे पता चला होगा कि चाइना ने इंडियन ओशन में अपने जो ड्रोन हैं वो डिप्लॉय कर रखे हैं, और अभी हाल ही में कुछ टाइम पहले इंडोनेशिया ने इनका ड्रोन पकड़ा भी था। तो ये इनका यही ड्रोन है जो आप देख रहे हैं फ़ोटो में, ये यही ड्रोन है। और ये क्या है, ऑटोनॉमस अंडर वाटर व्हीकल है। ये एक तरह का ड्रोन है, आपको पता होगा। अगर आपने एयर ड्रोन देखे हैं जो कि जिनको कोई नहीं ऑपरेट करता है, उनको रिमोट कंट्रोल से ऑपरेट करना पड़ता है। मैं आपको अगली स्लाइड में उनकी भी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है ए यू वी का है तो autonomous water under water vehicle है, ठीक। यहाँ पर देख लीजिए, ये देखिए भाई, ये देखिए, ठीक। तो China has recently deployed under water drones called sea wing glider. इसका नाम क्या है, सी विंग ग्लाइडर है, और इंडियन ओशियन रीजन में ये डिप्लॉय किया गया था चाइना के द्वारा। और इसको पकड़ा किसने था, तो भाई देख लीजिए, Chinese sea wing submarine drones found in Indonesia March 2019 में भी और December 2020 में, दोनों जगह ये पकड़ी गई थी, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए, अच्छा, अगर आपसे पूछता है कि जो आपका ड्रोन होता है, ये देखिए आप इस तरह देख सकते हैं। अब ड्रोन पूछता है, ड्रोन का भी फुल फॉर्म पूछ सकता है, तो ड्रोन का फुल फॉर्म क्या पूछेगा, यूएवी। आपने क्या पढ़ा है ऊपर, एयूवी पढ़ा, और यहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा यूएवी का फुल फॉर्म, तो अनमैन्ड एयर व्हीकल, ये आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मैंने प्रोवाइड करवा दी है। अननेम्ड एयर व्हीकल के नाम से भी आपसे पूछ सकता है, तो आपको यूएवी का फुल फॉर्म पता हो गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है the light house project is to be implemented by which of these ministry. Light house project इसमें से किस मंत्रालय द्वारा लागू किया जाना है? Ministry of rail, ministry of home affairs या ministry of housing and urban affairs. चलिए, और यहाँ पे आप जब तक सोचिए मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा देता हूँ। क्या देखिए, अगर आपसे पूछता है कि लाइट हाउस का जो प्रोजेक्ट है इसको, इसकी जो, अ, फाउंडेशन किसने किया था, तो ये पीएम मोदी जी के द्वारा किया गया था। और लाइट हाउस जो प्रोजेक्ट है अंदर किसके अंदर आता है, तो जी एच टी सी के अंदर आता है। अभी जी एच टी सी क्या है ये अगली स्लाइड में मैं बताऊंगा, यहाँ से आपको क्लियर होना चाहिए। ये आपका राइट आंसर क्या है, question number six, and the right answer is ministry of housing and urban affairs. ये यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, ministry of housing and urban affairs के द्वारा ये जो है वो शुरू की गई लाइट हाउस प्रोजेक्ट। इसमें क्या है कि कंक्रीट आपके जो देखते हो कि सर घर बनाने में क्या क्या यूज़ होता है, कंक्रीट और जो ईंटा वगैरह होता है, ईंट वगैरह होती है, उसमें ये जो लाइट हाउस जितने भी बनाए जाएंगे इनमें इन सब का यूज़ नहीं होगा, ठीक है। चलिए, <clears throat> तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछता है कि कितने राज्यों में, अ, शुरू किया गया है, तो ये छः राज्यों में शुरू किया गया है, ठीक। अच्छा, अब मैंने आपको बताया था जी एच टी सी क्या है, तो जी एच टी सी क्या है, ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज, इसके अंतर्गत ये शुरू किया गया है, ठीक है। ग्लोबल हाउसिंग, अ, जो है आपका टेक्नोलॉजी चैलेंज, इसके अंदर शुरू किया गया है, ठीक है। लाइट हाउस प्रोजेक्ट ये आपसे पूछता है तो जी एच टी सी का फुल फॉर्म पूछेगा तो आप बता दोगे ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज। अच्छा, इसमें होगा क्या, इसमें इंदौर में देखिए आपको पता होगा, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ स्लाइड में। Under the this project the house houses being built in Indore will not have brick and mortar walls but a pre fabricated sandwich panel system will be used in it, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगर पूछेगा कि कहाँ कहाँ पे शुरू किया गया, तो आप यहाँ देख सकते हैं global housing technology challenge India के तहत अगरतला जो कि त्रिपुरा में है, रांची जो कि झारखंड में है, लखनऊ जो कि उत्तर प्रदेश में है, इंदौर जो कि एमपी में है, राजकोट गुजरात और चेन्नई तमिलनाडु में जो है यहाँ पे इन छः जगहों में लाइट हाउस प्रोजेक्ट शुरू किए जाएंगे। तो आपसे केवल नंबर पूछेगा कितने राज्यों में शुरू की गई, तो छः राज्यों में शुरू की गई बस। और अगर आपसे पूछता है, अगर आपको स्टेट देता है, स्टेट के अंदर पूछता है, तो आपको स्टेट और इसके अंदर की इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करवा दी है, ये आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए, मैंने कोशिश की है कि आपको सारी चीज़ें क्लियरिटी से दिख सकें। अगर फिर भी कोई डाउट है, फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं हमको। ये रहा आपका seventh question, ease of doing business amendment bill 2020 किस के द्वारा पास किया गया है, किस गवर्नमेंट के द्वारा पास किए गए, तो यहाँ पे आपको आंसर करना है नागालैंड, जम्मू कश्मीर, असम और तमिलनाडु। और इसका राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन का, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा असम। असम इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये आपको इतना पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये आपसे पूछता है कि इस समय कितने जो आपके राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है, वो असम में है। तो आपके पास at the present five national park है, उनमें से कौन कौन सा है? Kaziranga national park, Manas national park, Nameri national park, Dibru Saikhowa national park और ओरंग नेशनल पार्क। ये पाँच इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं असम के अंदर जो आपसे पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, ये ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, which country government recently announce certain changes और टू इट्स नेशनल एंथम? किस सरकार ने, किस देश की सरकार ने हाल ही में अपने राष्ट्रीय गान में कुछ बदलावों की घोषणा की है? मतलब का जो हमारा नेशनल एंथम होता है जन गण मन, उसी तरह किस जो मैं आपकी अभी आपको नाम भी बताऊंगा और आपको पता होगा कि इसमें से आपको आंसर करना है इसमें से किस देश ने किया चेंजमेंट। तो आपको मैं आंसर बता देता हूँ कि ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने अपने जो राष्ट्रीय गान है उनका नेशनल एंथम है उसमें कुछ चेंजमेंट की है, ठीक। अच्छा, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट क्या है, ये रहा आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपसे पूछेगा कि जो आपका जैसे हमारा जनगण मन है ना, तो ऑस्ट्रेलियन जो नेशनल एंथम उसका नाम क्या है, तो एडवांस ऑस्ट्रेलियन फेयर, ये आपका नाम है इसका, ठीक, ये आपका नाम रहा advance Australian Australia fair, advance Australia fair. शुरू मतलब लागू कब होती तो ये 1878 में शुरू कब होता है, 1878 में लिखा गया था, ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है और पूछेगा नहीं पूछेगा ये एग्जामिनर के ऊपर है। मैं आपको जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होने वाली है वो आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है। एडवांस ऑस्ट्रेलिया फेयर नाम था और 1878 में लिखा गया था। पूछा क्या जाएगा, इंपॉर्टेंट है तो ये चीज़ें जान लीजिए। देखिए, प्राइम मिनिस्टर पूछता है, इट स्कॉट मॉरिसन है, कैपिटल पूछता है तो कैनबरा है, करेंसी पूछता है तो ऑस्ट्रेलियन डॉलर यहाँ की ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है। ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें याद रखिएगा, ठीक है। चलिए next, which of these state law sorry state has now become the first state in India to formulate a comprehensive data policy. इनमें से कौन सा राज्य अब व्यापक डेटा नीति तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? क्वेश्चन नंबर नाइन, और कमेंट सेक्शन में आपको आंसर बताना है। देखिए, आपको अगर ये जो करंट की वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ, ये आप कंटिन्यूस फॉलो करते हो और क्वेश्चन आंसर को जो रिपीट करते हो, क्योंकि ये वीडियो वीक में एक टाइम ही आती है, तो आपको क्या है कि रिवाइज़ करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। कोशिश करता हूँ मैं ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, फिर भी एक डेढ़ घंटे की तो हो ही जाती है, ठीक है। चलिए, और राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन का? यहाँ पे राइट आंसर है पंजाब। पंजाब क्या करेगा भाई? अब व्यापक डेटा नीति तैयार करेगा, भारत का पहला राज्य बन गया है, ठीक। चलिए, कैपिटल क्या है यहाँ की? चंडीगढ़ है। गवर्नर कौन है? वीपी सिंह बदनौर है। चीफ मिनिस्टर कौन है? अमरिंदर सिंह है, ठीक है। अमरिंदर सिंह कौन है? यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। Next question, SEBI was establish in which year? जो आपका security and exchanges board boards of India है, ये आपका किस वर्ष में स्थापित हुआ था? देखिए यहाँ पे आपका एक और क्वेश्चन बच गया, बन गया। अगर आपसे सेबी फुल फॉर्म पूछता है तो आपको बता देना है क्या है भाई। अब आपको पता है सेबी का फुल फॉर्म क्या है, securities and exchange board of India, ये आपका सेबी का फुल फॉर्म है, ठीक।
स्थापना पूछता है तो इस ये चीज़ याद रखिएगा, स्थापना में क्या है, देखिए 12 अप्रैल 1988 में ये इस्टेब्लिश हुआ था, लेकिन इसको एक्ट के रूप में पावर कब मिला था 1992 में। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन क्या करना है, 1992 कर, टू करना है, ये याद रखिएगा। 12 अप्रैल 1992 आपको राइट आंसर यहाँ पे करना है। और आपसे पूछता है इस्टेब्लिश कब हुआ है और वहाँ पे 1992 नहीं देता है, तब आपको 1998 में आपको टिक करना है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। पावर कब आया, मतलब एक्ट में कब हुआ, तो 1992, और इस्टेब्लिश कब हुआ 1998, 12 अप्रैल 1998। ये चीज़ आप दो चीज़ें याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट, अच्छा ये news में क्यों आया, तो ये मैं बता देता हूँ कि आपको अगर शेयर मार्केट के बारे में नहीं पता है उसके लिए हम अलग से किसी सेशन में बात करेंगे, क्योंकि वो बहुत लंबा टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है। तो अभी क्या है, security and exchange board of India ने आज जो आपकी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है इसके ऊपर जुर्माना लगाया था कि इसने धोखाधड़ी की है शेयर मार्केट के अंदर, ठीक है। चलिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है। और अगर आपसे हाँ क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि हाल ही में किस कंपनी के ऊपर सेबी ने धोखाधड़ी का आरोप लगाते हुए जुर्माना लगाया था, तो वहाँ पे रिलायंस आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड अगर ऑप्शन में है तो वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। सेबी का अगर चेयरपर्सन पूछता है तो सेबी का चेयरपर्सन आपका अजय त्यागी जी हैं, और इस इनका इनका भी एक्सटेंशन हुआ है, जैसे मैंने आपको बताया ना अभी डी आर उसके आपके इसरो के अंदर आपके जी के सी वन का हुआ था, तो इसी तरह इनका अजय त्यागी जी का भी जो 18 मंथ का एक्सटेंशन हुआ है, और ये फरवरी 2022 तक चेयरपर्सन रहेंगे किसके, सेबी के, अजय त्यागी, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, यह आपके हो गए एक 10 क्वेश्चन खत्म और आपकी आ गई है स्लाइड। अच्छा, जो लास्ट की वीडियो में हमने स्लाइड बताई थी आपको, 3 स्लाइडें दी थी हर 10 क्वेश्चन के बाद, शायद उसमें छत्तीस से सैंतीस क्वेश्चन थे, तो आपको हर 10 क्वेश्चन के बाद एक स्लाइड दी गई थी। मैंने आपको बोला था कि जो भी कमेंट सेक्शन में बताएगा सारे सही आंसर, तो उनको मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि उनका नाम क्या है, वो वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा, ठीक। यहाँ पे आपके आज के क्वेश्चन क्या हैं और उनके सबके आंसर भी मैं आज प्रोवाइड करवा दूंगा आपको। तो जितने भी वो 30 क्वेश्चन के आंसर थे उन सबके आंसर भी मैं बताऊंगा। और मैंने आपको बताया था कि उसमें से कुछ ट्रिकी क्वेश्चन है, वो ट्रिकी क्वेश्चन कौन से हैं उनके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। राइट आंसर क्या है, सॉरी क्वेश्चन क्या है, द वाइट टाइगर बुक किसके द्वारा लिखी गई है, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसलिए मैं आपको ये क्वेश्चन प्रोवाइड करूँ। Oscar award 2020 for the best film किसको मिला है, कौन सी बेस्ट फिल्म को मिला है, ये आपको बताना है। Headquarter of W H O, W H O का हेडक्वार्टर कहाँ है। What is the old name of State Bank of India, State Bank of India का ओल्ड नेम क्या है, पुराना नेम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का क्या है। And what is the full form I A E A, इसका फुल फॉर्म क्या है, ठीक। चलिए, अच्छा एक चीज़ मैं बता दूं कि उन क्वेश्चंस के आंसर करते समय जिसने भी आंसर किए थे उसने क्या किया है कि एक दो क्वेश्चन के एडिशनल आंसर लिख दिए हैं, ठीक। जैसे एक क्वेश्चन के साथ उन्होंने फाउंडेशन भी लिख दी, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं कि आपको रिवाइज होती चल रही हैं आपको ये सारी चीज़। Next question number 11, the world Braille day is celebrated on, किस दिन मनाया जाता था, विश्व ब्रेल दिवस। ये क्या है, ये आपको पता होना चाहिए कि देखिए जिस तरह से आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको कई तरह के डॉट दिख रहे होंगे, तो ये डॉट क्या है, ये जो हमारे यहाँ दिव्यांग लोग हैं जिन्हें आँखों से दिखाई नहीं देता है, एक तरह से आप ये बोल सकते हैं, उनके लिए लुई ब्रेल ने, ठीक, लुई ब्रेल ने ये जो पद्धति है इन्होंने ये शुरू की थी और इसको ब्रेल दिवस के रूप में मनाया जाता है हर बार। किस दिन? चार जनवरी के दिन। इन्होंने क्या थे, जो भी अंधे लोग हैं, आ, मैं मेरे को बार बार बोलने में भी ये ठीक नहीं लग रहा है, लेकिन यही वो है, ठीक है। तो उन लोगों, वो लोग पढ़ेंगे कैसे, तो उनके लिए क्या हुआ था कि उन्होंने कई जगह पे क्या है कि उकरी हुई आकृति के अक्षर लिख दिए, मतलब साइन बना दिए थे इस तरह से, जहाँ से आप ये मैं बना रहा हूँ इस तरह से भी आप देख सकते हैं, और यहाँ पे आपको दिया हुआ है ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इन्वेंशन की हुई थी उन्होंने, किसने, लुई ब्रेल ने, ताकि दिव्यांग लोग भी पढ़ सकें। तो अगर आपसे विश्व ब्रेल दिवस के बारे में पूछता है तो चार जनवरी आपको याद रखना है, राइट आंसर, ठीक है। चलिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ये आप ये देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए जूम कर दिया हुआ मैंने, ये आप पॉज करके रीड कर लीजिएगा, ठीक। चलिए देखिए, मैंने आपको बताया कि ये मैं इसलिए ये सारी चीज़ें एक जगह लिखने की कोशिश करता हूँ और बाइलिंगुअल देता हूँ कि आप हिंदी से हैं तो भी पढ़ सकते हैं और इंग्लिश मीडियम है तो भी ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं, आपको प्रॉब्लम ना हो, और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करवा पाऊँ, इसलिए ये सारी चीज़ें मैं करता हूँ आपके लिए, ठीक है। चलिए next question number twelve, ice age rhino was discovered on which river. तो आपका आइस एज राइनो है की खोज किस नदी पर की गई हाल अभी हाल ही में। तो ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर दे दिए हैं और यहाँ के राइट आंसर आपका हो जाएगा ये आपका तायरेक नदी, आपकी तायरेक रिवर जो है इसमें इनकी खोज की गई। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका राइनो है, ठीक। क्यों है ये चर्चा में, क्यों है ये, इसकी खोज हुई इसलिए भी चर्चा में। और दूसरी चीज़ ये आपके आईयूसीएन के रेड डेटा बुक में है, मतलब ये एक लुप्त प्रजाति के रूप में आप मान सकते हैं, इसलिए भी इसको ये ज़्यादा महत्वपूर्ण आपको जानने को मिलता है, ठीक है। चलिए अच्छा, और भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है आपको यहाँ पर बताते हैं क्या है एडिशनल इन्फॉर्मेशन। देखिए दो तरह की, दो तीन तरह की चीज़ें आपसे क्वेश्चन पूछेगा। और ठीक, क्या पूछेगा आपसे, पूछेगा कि वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है, तो नाइल रिवर है। दूसरी चीज़ आपसे पूछेगा कि फादर ऑफ अफ्रीकन रिवर कौन सी है, तो फादर ऑफ अफ्रीकन रिवर्स कौन सी है, नाइल रिवर है। ये दो क्वेश्चन आपको जानने को मिल गए। मैं आपको एक मिनट जूम कर देता हूँ इनको, ठीक। तो दो क्वेश्चन मैं आपको बता दिए कि अगर आपसे पूछता है longest river in the world तो Nile river, father of African rivers तो नाइल रिवर, ठीक। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन पूछता है आपसे तीस्ता रिवर के बारे में, ये रहा आपका तीस्ता रिवर, ठीक। तीस्ता नदी एक 315 किलोमीटर लंबी नदी है जो पूर्वी हिमालय में उगती है और जो बांग्लादेश के माध्यम से सिक्किम और पश्चिम बंगाल के भारतीय राज्यों से होकर बहती है। आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा, क्वेश्चन पूछेगा कि तीस्ता नदी किन किन राज्यों से होकर बहती है, तो यहाँ पे मैंने आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे दी है, ठीक। चलिए <clears throat> Next, what is the full form of I O S C O? I O S C O का पूर्ण रूप क्या है? इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। क्वेश्चन के आपको ऑप्शन ये दिए हैं, international organisation of sector commissions, international organisation of securities commission, international organisation of securities committee और none of these. Right answer क्या है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे आपको क्वेश्चन रीड करना है, ठीक है। पेपर लेके बैठे होंगे आप, उस पर भी राइट आंसर जो है वो लिख सकते हैं। फुल फॉर्म क्या है आई ओ एस सी ओ का? आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, ये आपका B, international organisation of securities commission, ये आई ओ एस सी ओ का फुल फॉर्म है और ये हर एक कंट्री के जो जितने भी वित्तीय निवेश होते हैं उन सभी के बारे में इंफॉर्मेशन रखती है। ये सारी चीज़ें यहाँ मैं, यहाँ पे मैंने आपको दे दी, ये पढ़ लीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है आई ओ एस सी ओ का जो इन्फॉर्मेशन है वो है, हेडक्वार्टर पूछेगा मैड्रिड स्पेन के अंदर है। फाउंडेशन पूछेगा अप्रैल 1983 में हुई थी इसकी फाउंडेशन। सिक्योरिटी जनरल पूछेगा पॉल पी एंड्रयू है। और पर्पस पूछेगा तो forum for national securities regulatories, जितने भी आपकी ये सारी चीज़ें हैं इनकी ऊपर इसका पर्पस है, ये आपका उद्देश्य है, इसका उद्देश्य है, ठीक। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा जा रहा है, नेशनल मेट्रोलॉजिकल जो metrology conclave was organised as on C S I R foundation day, on which day it was celebrated. ठीक, आपका जो राष्ट्रीय मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव का आयोजन C S I R foundation day के दिन हुआ और ये C S I R foundation day कब मनाया जाता है? फिफ्थ जनवरी, सेवन जनवरी, सिक्स जून और फोर्थ जनवरी। जल्दी बताइए। और इस दिन देख लीजिए, देख रह सकते हैं आप अगर देख पा रहे तो यहाँ पे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं इन्होंने जो है वो एक तरह से संबोधित भी किया था और इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है ये, ठीक। चलिए, अभी आपको पता होगा जितने भी हो रहे हैं ये वेबिनार, वेबिनार ही हो रहे हैं, एक तरह से वर्चुअल ही इसको जो है वो संबोधित किया जा रहा है, ऑनलाइन ही, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का हो जाएगा फोर्थ जनवरी। क्या हो जाएगा? फोर्थ जनवरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब आपको बताना है कि सी एस आई आर का फुल फॉर्म क्या है। ये आपका एक तरह से होमवर्क भी मान लीजिए, आपको कमेंट सेक्शन में बता रहा है कि सी एस आई आर जो है आपकी, जिसके फाउंडेशन डे वाले दिन इसको मनाया गया था, ये कब, इसका फाउंडेशन डे कब होता है, ठीक। चलिए, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। और ये कौन कौन सा कौन सा था, तो सी एस आई आर का कौन सा फाउंडेशन डे था, तो पचहत्तरवां था, सेवेंटी फिफ्थ फाउंडेशन डे था सी एस आई आर का। और इसके अंदर ही सारी चीज़ें बात हुई हैं आर्थिक विकास को लेके, ठीक है, और इंडिया की ग्रोथ कैसी, इकोनॉमिक ग्रोथ कैसी होगी, इन सभी चीज़ों के बारे में बात हुई है, ठीक। चलिए, What is the full form of F S S A I? एक तरह से फसाई भी बोलते हैं इसको। तो इसका फुल फॉर्म क्या है, ये चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। Food safety and standard authority of India, food securities and statutory authority of India, food safety and standard authority of India, ये none of these. Right answer आपको पिक करना है। ये खबरों में क्यों है? क्योंकि इन्होंने ट्रांस फैट को लेकर जो है वो कम करने को लेकर बहुत सारी चीज़ों के बारे में कहा है, तो इसलिए ये खबरों में है। ठीक है, चलिए, and the right answer is question number four fifteen का राइट आंसर क्या है? सी है, food safety and standard authority of India. देखिए, अगर आपको नॉइज़ में प्रॉब्लम हो रही है तो जल्दी हम इसका भी सॉल्यूशन निकाल देंगे। हालांकि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको क्लियर नॉइज जो है वो वॉइस जो है वो प्रोवाइड किया करवाऊँ मैं। ठीक है, जल्दी आपको क्लियर वॉइस में और क्लियर प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगा, क्योंकि मेरे को शायद लग रहा है, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको वॉइस क्लियर आती है कि नहीं सेशन की, ये जरूर ज़रूर बताइएगा। ठीक, चलिए, इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें, तो यहाँ पे मैंने बता दी। अच्छा, फसाई से रिलेटेड क्वेश्चन अगर पूछता है तो इसकी फाउंडेशन मैं आपको बता देता हूँ। फाउंडेशन कब हुई थी इसकी? फाउंडेशन हुई थी अगस्त 2011 में, हेडक्वार्टर दिल्ली में है, और आपकी एग्जीक्यूटिव है इसकी रीता टियोटिया, ठीक, चेयरपर्सन है इसकी, किसकी? फसाई की। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है question number sixteen, recently which country decided to launch launched wooden satellites in 2023। हाल ही में किस देश ने ये डिसाइड किया है, निर्णय लिया है कि 2023 में लकड़ी के उपग्रहों को लॉन्च करेगा वो। आप देख सकते हैं ये इस तरह के उपग्रह हैं लकड़ी के, तो इसमें से कौन लॉन्च करेगा ये आपको पता होना चाहिए। इससे पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन? देखिए, आपको पता होगा कि इन्वायरमेंट को लेके अभी बहुत ज़्यादा जो है वो क्रिएटिव हो रहे हैं सब वर्ल्ड में भी और इंडिया में भी, कि इन्वायरमेंट के ऊपर स्पेशल जो है वो फोकस किया जाए और इन्वायरमेंट को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा सेफ रखा जा सकता है वो रखा जाए। धरती पे तो बहुत ज़्यादा कचरा है, ये आपको पता है। स्पेस में कचरा ना हो, स्पेस में कचरा कैसे होगा? आप बोलेंगे स्पेस में कचरा कचरा कैसे होगा सर, तो वो मैं बता देता हूँ। ये आपको फ़ोटो में इसीलिए दो दो फ़ोटो ऐड करके लाया हूँ। ये आप देख सकते हैं कि जो हमारी सैटेलाइट्स होती हैं, जो उपग्रह होते हैं, जो कम्युनिकेशन के माध्यम से या किसी भी चीज़ के लिए हम जो वहाँ पे छोड़ते हैं स्पेस में, वो जब एक टाइम के बाद वो जब रिटायर्ड हो जाते हैं, एक तरह से बेकार हो जाते हैं, तो उनका कचरा आप देख सकते हो। ये देखिए अंतरिक्ष में किस तरह से उनका कचरा जो है वो तैरता रहता है। ठीक, तो कचरा तो अंतरिक्ष में भी हो रहा है ना, तो इस कचरे को कम करने के लिए, इस कचरे को ख़त्म करने के लिए अब आपका यहाँ आता है आपका राइट आंसर जापान ने। जापान ने अनाउंसमेंट की है कि 2023 तक इस कचरे को ख़त्म करने के लिए हम वुडन की जो सैटेलाइट्स हैं उसका यूज़ करेंगे। अच्छा, वुडन की सैटेलाइट्स का यूज़ करने से आप कचरा ख़त्म कर देंगे क्या? आपके मन में ये क्वेश्चन आया होगा। तो हाँ, ख़त्म हो जाएगा। क्यों ख़त्म हो जाएगा? देखिए, हम जब सैटेलाइट लॉन्च करते हैं तो वो आपके जो अंतरिक्ष में जो एक दायरा है उसके अंदर वो सैटेलाइट तैरती रहती है। इनका क्या मानना है, ये जैसे ही सेट, ये जैसे मान लीजिए ये आपकी सैटेलाइट है, ये आपकी पृथ्वी हो गई, पृथ्वी में गोल बना देता हूँ, गोल बना दूँ, चलिए <laughs> ये आपकी पृथ्वी हो गई और ये आपका कचरा हो गया। ये इस तरह से फैल रहा है, मतलब ये इस तरह से सैटेलाइट हैं और इनकी जब एक्सपायरी आएगी तो इन सैटेलाइट्स को पृथ्वी के अंदर खींचा जाएगा, मतलब इनको खींचा जाएगा एक तरह से पृथ्वी के अंदर। तो जैसे ही ये पृथ्वी के दायरे में आएंगी तो ये गर्मी के कारण वहाँ पे जो एक तरह से आप बोल सकते हैं गर्मी जो है वहाँ पे, उसके कारण ये जल जाएंगी और कचरा वहीं पे समाप्त हो जाएगा। Because ये वुडन की हैं, तो इन इन सब चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए, ये आपको नॉर्मल वे में मैंने बताना की कोशिश की है, आपको समझ आया होगा I hope, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में, ताकि बहुत ज़्यादा जो है वो अलग-अलग टाइप से इन्फॉर्मेशन हम आपको बता भी सकें और वो बहुत ज़्यादा लोगों तक जा भी सके, ठीक है। चलिए, और कुछ आपको चीज़ें लगती हैं कि ये सारी चीज़ें क्लियर हैं आपको, तो कमेंट सेक्शन में वो बताइए कि आपको सारी चीज़ें, सारे सारे डाउट्स क्लियर हैं। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप डाउट भी बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम आपसे डिस्कशन करेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि आ, क्या करेंगे भाई पृथ्वी के आ, यहाँ पे ये देखिए क्या है, all the satellites that re enter the earth atmosphere, जैसे ही वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में आएंगी, burn and create tiny aluminium particles, ये जल जाएंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, प्रॉब्लम नहीं होगी इन्वायरमेंट को लेके। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि कौन बना रहा है, तो ये देखिए यहाँ पे लकड़ी के उपग्रहों को सुमितोमो वानिकी, ये कंपनी है किसकी, जापान की, किसके द्वारा मिलके, क्योटो यूनिवर्सिटी इसके द्वारा मिलके डिज़ाइन कर रही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कैपिटल क्या है जापान की, तो टोक्यो है। लैंग्वेज क्या है, जापानी है। करेंसी क्या है, जापानी येन है। और प्राइम मिनिस्टर कौन है, योशिदी योशी योशिहिदे सुगा यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। Recently which of the following country has acted Malala Yousafzai scholarship act for Pakistani women. ये आपको पता होना चाहिए कि हाल ही में किसके द्वारा, इनमें से किसके किसके द्वारा आ, आपका जो मलाला यूसुफजई छात्र अधिनियम है वो पारित किया गया। देखिए आपके कई तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। आपका राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ, यूएसए के द्वारा ये जो एक्ट वो पारित किया गया है। ये आप देख सकते हैं मलाला यूसुफजई। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है सबसे कम उम्र की नोबेल पीस, जो आपका नोबेल पीस प्राइज़ है वो पाने वाली महिला कौन है, पाने वाला कौन है, महिला तो नहीं पूछेगा, महिला पूछेगा तो राइट आंसर आपको पता ही है, पूछेगा कौन है, तो ये मलाला यूसुफजई है।
कब मिला था? 2014 में मिला था। किस सेक्टर में मिला था, मतलब नोबेल का कौन सा प्राइज़ मिला था? तो पीस प्राइज़ मिला था, ये आप याद रखिएगा। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, तो वीडियो देखिए, वीडियो कोई भी आप मिस मत करा करिए। टाइमिंग क्या है, एक डेढ़ घंटे की ही वीडियो बनेगी, लेकिन आपको वहाँ पे इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा मिलेगी, ठीक है। तो, अ, आपको वीडियो मिस नहीं करनी। मैंने आपको बताया है कि लास्ट वीडियो में हमने आपको पूरा नोबेल के बारे में बताया कि कब से शुरू हुए थे, किसको सबसे पहला मिला, किसको सबसे अंतिम मिला, और इनको भी मिला, और बराक ओबामा को भी मिला, कौन कौन से ईयर में मिला, ये सारी चीज़ें मैं हमने आपको डिस्कशन की है, ठीक। यहाँ पे क्या है, तो इन्होंने यू-, मलाला यूसुफजई छात्रवृत्ति अधिनियम पारित किया है। किसने? संयुक्त राज्य अमेरिका ने। स्कॉलरशिप देंगे ये जो पाकिस्तानी वुमेन्स होंगी उनको पढ़ाई के लिए, ठीक है, हायर जो एजुकेशन है वो, अ, अफोर्ड कर पाएँ, इसलिए उनको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, सुविधाएं दी जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन पूछता है कि मलाला दिवस कब मनाया जाता है, तो यूएन द्वारा मलाला दिवस मनाया जाता है 12 जुलाई 2013 को, ठीक है। ये चीज़ें याद रखिएगा। आपसे अगर यूएन द्वारा पूछा जाएगा मलाला दिवस किसने घोषित किया था, तो यूएन ने मनाना शुरू किया था, ठीक। कब मनाया जाता है, तो 12 जुलाई को मनाया जाता है। शुरू कब से हुआ? 12 जुलाई 2013 से शुरू हुआ था, ठीक है। चलिए next, which language was the first language be classified as a classical language of India, ठीक है। कौन सी भाषा भारत में एक शास्त्रीय भाषा के रूप में वर्गीकृत होने वाली पहली भाषा थी? तो तमिल थी। राइट आंसर इसका तमिल है। और ये अरविंद केजरीवाल जी का फोटो लगा है, आप ये सोच रहे होंगे यहाँ इनका फोटो क्या कर रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि तमिल भाषा की संस्कृति की रक्षा के लिए और इसके विकास के लिए तमिल अकादमी शुरू की जा रही है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा, इसलिए ये क्वेश्चन बन गया। अगर आपसे पूछा जाएगा तमिल अकादमी की शुरुआत करने वाला कौन सा राज्य है या यूटी है, तो वहाँ पे दिल्ली आपको टिक करना है, जो कि हाल ही में इन्होंने अनाउंसमेंट की है, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ये क्वेश्चन भी हमने आपको प्रोवाइड करवा दिया कि आपका पूछा जाता है कौन सी भाषा भारत में एक शास्त्रीय भाषा के रूप में वर्गीकृत होने वाली पहली भाषा है, तो तमिल है, ठीक। अगर संविधान में भारतीय कितनी भाषाओं का उल्लेख है, तो 22 भाषाओं का उल्लेख है। कौन कौन सी हैं ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, ये आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैंने प्रोवाइड करवा दी है, ये कर दिया मैंने जूम, आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ बात कर लेते हैं। Pong dam is located in which state? Pong dam किस राज्य में स्थित है? आपका ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, पंजाब, जम्मू कश्मीर और none of these. Question number 19 and the right answer is आपका हिमाचल प्रदेश में पोंग डैम स्थित है। क्यों चर्चा में है? क्योंकि आपको पता होगा बर्ड फ्लू इस समय बहुत ज़्यादा अभी वायरल हो रहा था और इसमें भी बर्ड फ्लू से रिलेटेड news है, तो इसलिए पोंग डैम खबरों में रहा। क्यों? क्योंकि यहाँ प्रवासी पक्षी आते हैं। प्रवासी पक्षी मतलब देखिए कई बार क्या होता है कि ठंडियों, सर्दियों में या गर्मियों में प्रवासी पक्षी जो है वो अलग-अलग देशों से उड़कर भारत में आते हैं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे जैसे ही ये पक्षी आए थे तो प्रवासी पक्षियों का आप यहाँ पे स्लाइड में देख सकते हैं कि इनकी 1700 करीब के लगभग थे और इनकी काउंटिंग ये 1700 के आसपास की 1700 के आसपास की गई थी। इनकी मृत्यु हो गई थी पोंग डैम अभ्यारण्य में, ठीक है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये रहा आपका the Pong dam is also called the Beas dam. ये आपसे पूछा जा सकता है पोंग डैम को किस अन्य नाम से जाना जाता है? ब्यास डैम के नाम से जाना जाता है। कहाँ है? हिमाचल में है, ठीक। कृत्रिम तटबंध बांध है ये, मतलब ये बनाया गया है, आर्टिफिशियल है ये बांध, आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। चलिए, और ये एक प्रसिद्ध पक्षी अभ्यारण्य भी है जिससे क्या बोला जाता है? महाराणा प्रताप सागर इन इंडिया बोला जाता है पोंग डैम को, ठीक है। ये चीज़ें रखिएगा। किस कब शुरू हुआ, मतलब ये कब हुआ था, इस्टेब्लिश कब हुआ था, तो ये रही इम्पोर्टेंट। हाँ, ये हुआ था आपका 1975 में इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। चलिए, ये रही आपकी Sagarmala sea plane service project is implemented by which ministry. Sagarmala sea plane services project किस मंत्रालय द्वारा लागू किया गया है, तो ये आपको याद रखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आपका 20 है। इसके बाद जस्ट एक ये क्वेश्चन 20 के बाद जस्ट दूसरी स्लाइड में आपको दस क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन फिर से मिलेंगे, ये याद रखिएगा। Sagarmala sea plane services project is implemented by which ministry, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ministry of ports shipping and waterways के द्वारा ये जो है इनिशिएटिव शुरू किया गया है। क्या होगा इसमें भाई, अभी आप देखते थे कि हवाई जहाज हवा में भी उड़ता है, अभी हवाई जहाज ज़मीन पे भी लैंड करेगा, ये आपको पता होगा। लेकिन अभी इसमें क्या है, हवाई जहाज पानी में भी लैंड कर रहा है। ये आपको इम्पॉर्टेंट है और एक अच्छा इनिशिएटिव है। ये किस लिए इसको शुरू किया गया, ताकि हमारे इंडिया में टूरिज्म को बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिले। और अभी हाल ही में शुरू किया गया था, कहाँ पे शुरू किया गया था ये भी मैं बताऊंगा, ठीक है। हाँ, अगर आपसे पूछता है मिनिस्टर कौन है, minister of state independent charges के अंदर मनसुख लाल मांडविया इसके मिनिस्टर हैं। किसके? मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स और शिपिंग वाटरवेज के, ठीक है। चलिए, अच्छा ये शुरू कहाँ किया गया ये भी आपको याद रखना चाहिए। ये देखिए हमको बताते हैं ये कहाँ पे शुरू किया गया है, ठीक। चलिए एक सेकेंड, हम्म, यहाँ रही information. The sea plane service between Kevadia and Sabarmati river front in Ahmedabad is already operation. It was inaugurated by Prime Minister Narendra Modi on October 31st, 2019. 31 अक्टूबर 2019 में ये शुरू किया गया था। और अगर आपसे पूछता है कि भारत की पहली सी प्लेन जो सेवा है वो कहाँ शुरू की गई थी, तो अहमदाबाद में केवड़िया और साबरमती रिवर फ्रंट के अंदर शुरू की गई थी। अहमदाबाद कहाँ है? गुजरात में है, ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। ये रही आपकी लोकेशन, कहाँ कहाँ पे ये शुरू की जाएगी, ये चीज़ याद रखिएगा। सागरमाला सी प्लेन परियोजना, ठीक है। चलिए, नेक्स्ट, ये रही आपकी पांच क्वेश्चन की स्लाइड, इंपॉर्टेंट है ये चीज़ याद रखिएगा। In which month is the union annual budget usually presented in क्या है, पार्लियामेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana was started in which year, what is the capital of Italy, which country parliament is called Shura, and the last question is who gave the slogan of Jai Jawan Jai Kisan and Jai Vigyan. इसके अंदर आपके इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन हैं, ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। Question number 21, recently prime minister Narendra Modi inaugurated which of these natural gas pipeline. Important है, आपको पता होना चाहिए, आपके Current Affairs का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि एग्जाम में आएगा भाई ये, ठीक। अच्छा, क्वेश्चन यहाँ किस तरह से बनेंगे, आपसे पूछा जाएगा कि ये जो नेचुरल गैस पाइपलाइन है इसको कर्नाटक, सॉरी हम्म, कर्नाटक यहाँ पे कहाँ से कहाँ तक शुरू किया गया, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 21, ये आपका शुरू किया गया कोच्चि से मंगलूर तक। कौन सी कंपनी साथ में काम कर रही है, तो आपकी गेल कर रही है, गेल के द्वारा ये काम किया जाता है। कौन से, क्या नाम है, गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड, ठीक है, गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड के द्वारा ये काम शुरू किया जा रहा है। कहाँ पे शुरू किया जाता है, कोची से मंगलूर तक के लिए, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए, और ये कब शुरू की गई थी, तो ये समर्पित, अ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोची से मंगलूर प्राकृतिक गैस का जो, अ, शुरुआत की थी, ये एक सेकेंड, ये कब शुरुआत की थी, ये की थी आपकी 5 जनवरी 2021 को, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अच्छा, ये कितनी लंबी है भाई, चार साल चार सौ पचास किलोमीटर लंबी ये पाइपलाइन है। किसके द्वारा बनाई गई, बिल्ट बाय गेल इंडिया, ठीक है। अच्छा, ये किस प्रोजेक्ट के तहत काम किया जा रहा है, तो one nation one grid gas grid के अंदर ये काम किया जा रहा है। अगर आपसे पूछता है कि किस प्रोजेक्ट के, किस, अ, स्कीम के अंदर ये काम किया रही है प्रोजेक्ट, तो वन नेशन वन ग्रिड के अंदर, गैस ग्रिड के अंदर काम किया जा रहा है। अच्छा, और आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कोच्चि में मंगलुरु को तरलीकृत प्राकृतिक गैस पुनर्जीवन टर्मिनल से प्राकृतिक गैस ले जाना है, ये कहाँ से कहाँ तक शुरू हुई थी, तो एर्नाकुलम, पलक्कड़, त्रिशूर, मलप्पुरम, कन्नूर, कोझिकोड और कासरगोड जिले में से होकर गुजरेगा। ये 8 जिलों को लाभान्वित करेगी ये योजना। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कितने जिलों को लाभान्वित करेगी, 8 जिलों को। कहाँ शुरू की, कर्नाटक, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक, कोच्चि से मंगलुरु तक। कितनी लंबी है, 450 किलोमीटर लंबी है। किसके द्वारा बनाई जा रही है, गैस इंडिया अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड के द्वारा शुरू की जा रही है, ठीक है। चलिए, कौन सी स्कीम के अंदर में, तो one nation one gas grid के अंदर में ये काम करेगी। इतने सारे क्वेश्चन एक आपको क्वेश्चन से प्रोवाइड करवा दिए मैंने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है और वेरी इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन है आपका होने वाला है। देखिए क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा है, fourteenth Indian scientist scientific expedition to Antarctica launched by which of this ministry. Antarctica में चालीसवां भारतीय वैज्ञानिक अभियान का शुभारंभ किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? Ministry of science and technology, ministry of earth science, ministry of external affairs, ministry of railway. ये सारी मिनिस्ट्री के मिनिस्टर कौन है मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। आप देखिए सारी वीडियोस आप फॉलो करते चलिए, आपका कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने देंगे हम, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका question number twenty two and the right answer is option number B, ministry of earth science के अंदर ये जो है वो शुभारंभ किया गया है। और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के मंत्री कौन है? आपके डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह, जो आपके स्वास्थ्य मंत्रालय के मंत्री हैं, वही उन्होंने शुरू किया। अच्छा, आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए चालीसवां मिशन था, ठीक है, अंटार्कटिका में साउथ पोल में भेजे जाने वाला भारत का ये चालीसवां मिशन था। और चालीसवें मिशन में आपको पता होना चाहिए चालीस लोग ही भेजे गए हैं, ये फैक्ट है। चालीसवां मिशन था और चालीस लोग ही भेजे जा रहा है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे होता क्या है, देखिए आपको पता होना चाहिए कि नाइनटीन सिक्सटी वन में, नाइनटीन सिक्सटी वन में चौवन देशों द्वारा एक ट्रीटी में साइन हुआ था, एक समझौता हुआ था। क्या समझौता हुआ था कि जो साउथ आपका नॉर्थ पोल है, जो अंटार्कटिका में नॉर्थ पोल है, वहाँ पे कोई भी आ, मतलब वहाँ पे इस समझौते के अंदर बताया बोला गया था कि लैब यहाँ पे हर एक देश लैब बना सकता है, मतलब जो चौवन देशों में से देश थे वो लैब बना सकते हैं, और लैब में जो भी रिसर्च वगैरह होगी कि किस तरह से वहाँ पे एनवायरनमेंट है और क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं इन फ्यूचर, और वहाँ पे साइंटिफिक रिसर्च रिसर्च भी होगी, तो उन सभी को हर एक देश के द्वारा शेयर किया जाएगा, चाहे किसी भी देश की लैब ने वहाँ पे वो डिस्कवर किया हो, खोजा हो, इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की हो, तो सारे देशों के साथ क्या है शेयर की जाएगी। और कोई भी वहाँ पे प्रॉब्लम होती है तो उन सभी देशों के साथ डिस्कशन होगा उसके बारे में, ठीक है। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, आपको पता होनी चाहिए, ठीक। अच्छा, अब आपसे क्वेश्चन पूछता है कि ये जो आपका अंटार्कटिका में जो आपकी लैब्स हैं वो कितनी हैं, तो अंटार्कटिका में हमारी लैब तीन है। कितनी है? तीन है। मैं आगे की स्लाइड में बताऊंगा। भारत की लैब तीन है। आपसे पूछता है कि वहाँ पे कमांड कौन देता है, मतलब वहाँ से और भारत में इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी कौन रखता है, तो भारत से इसका इस्टेब्लिशमेंट होता है national commission on Arctic ocean research, एक सेकेंड, ओशन रिसर्च, ठीक है। ये इसके द्वारा वहाँ से जो है वो रिलेट करता है भारत, ठीक है। ये कहाँ पे है? ये गोवा में बना है। ये एक ऑर्गेनाइजेशन आप बोल सकते हैं इसको। आ, क्या है भाई, national commission on Arctic ocean research, इसके द्वारा सारी चीज़ें वहाँ से मैनेज होती हैं, ठीक है, कम्युनिकेट होती हैं वहाँ से। कहाँ से? अंटार्कटिका से, ठीक। चलिए ये देखिए यहाँ पे क्या है भाई, देखिए यहाँ पे कोविड नाइन्टीन फैला था, किसके द्वारा फैला गया था भाई? देखिए वहाँ पे हर एक कंट्री की लैब बनी हुई है, तो वहाँ पे चिली की लैब थी। चिली आपको पता होगा चिली की कंट्री है, तो चिली की लैब में कोविड वायरस से बहुत ज़्यादा कुछ साइंटिस्ट थे जो वहाँ पे कोविड हो गया था उनको, तो इसी सारी चीज़ों को लेकर वहाँ पे बहुत ज़्यादा इस समय प्रॉब्लम थी, तो इसी वजह से ये सारी टीम जो है वो भेजी गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको बता देता हूँ, एक सेकेंड मैं आपको जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिखेगा, ठीक है। चलिए देखिए सबसे पहले भारत से पूछता, अगर भारत की पूछता है कि अंटार्कटिका में कितनी है लैब, तो तीन है, ये आपकी तीनों के नाम हो गए, भारती, दक्षिण गंगोत्री और मैत्री। सबसे पहले कौन सी स्टैब्लिश की गई थी, तो मैत्री की गई थी 1989 में, और जब दूसरी कौन सी स्टैब्लिश की गई थी, दक्षिण गंगोत्री 1984 में, सॉरी सबसे पहले की गई थी 1984 में दक्षिण गंगोत्री, और फिर उसके बाद 1989 में कौन सी की गई थी, मैत्री की गई थी। और जब मैत्री को खोला गया था, क्योंकि क्या होता है कि बहुत ज़्यादा इन देशों में बर्फ़ भी पड़ती है, तो कई बार क्या होता है बर्फ़ के अंदर भी कहीं प्रॉब्लम हो जाती है, तो लैब ऐप में प्रॉब्लम होती है। तो जब ये खोली गई थी तो क्योंकि दक्षिण गंगोत्री इतनी पुरानी हो गई थी, तो इसलिए इसको क्या है, दक्षिण गंगोत्री को बंद कर दिया गया था। बंद क्या कर दिया गया था, अभी ये खुली है लेकिन ये अभी ये रिसर्च के पर्पज़ से नहीं है, वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम, वहाँ पे कोई भी जाके रोक सकता है, वहाँ पे सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, लेकिन रिसर्च के माध्यम से यही दो लैब काम कर रही हैं, हमारी भारती और मैत्री, ठीक है। तो जब ये खोली गई थी open and Dakshin Gangotri closed, Dakshin Gangotri को बंद कर दिया गया था रिसर्च के माध्यम से, आप जाननी है, ठीक है। और हाल ही में 2012 में, हाल ही में क्या है, 2012 में खोली गई थी कौन सी, भारती नमक। तो ये आपको सारी चीज़ें पता होंगी। सबसे पहले कौन खोली गई, दक्षिण गंगोत्री खोली गई 1984 में, फिर उसके बाद मैत्री खोली गई 1989 में, तब दक्षिण गंगोत्री को बंद कर दिया गया था। अभी कौन सी खोली गई थी, भारती खोली गई थी, ठीक है, यह वो पता होना चाहिए। चलिए, the TRIFED operation operating under Ministry of Tribal Affairs signed a memorandum of understanding with which of these to set up Trifood parks. जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तहत संचालित ट्राईफूड ट्राईफेड ने ट्राईफूड पार्कों की स्थापना के लिए इनमें से किसके साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, और आपको वीडियो को पॉज करना है। अखिल भारतीय Vanvasi Kalyan Ashram, all India municipal corporation या समता या नन ऑफ these, इसमें से किसके द्वारा ये साइन किया गया है? क्या होगा भाई इसमें, तो आप ये देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ये आदिवासी लोग हैं, और इन क्या होगा भाई इसमें, तो आदिवासी लोगों के द्वारा जो भी आ, आपको पता होगा कि जंगलों में, क्योंकि आदिवासी लोग ज़्यादातर जंगलों में ही, ज़्यादातर क्या है वो जंगलों में ही पाए जाते हैं, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा अलग अलग तरह की जड़ी बूटियाँ होती हैं और अलग अलग तरह के फल फूल भी होते हैं। तो उनके द्वारा ऐसा सरकार के द्वारा ऐसा इनिशिएटिव चलाया जाता है कि जो नीड है किसकी, आ, इनकी ट्राइबल, ट्राइबल यूनिटी की, ट्राइबल कम्युनिटी, कम्युनिटी की, तो उससे क्या होगा कि ये लोग जो भी चीज़ें वहाँ से इकट्ठा कर सकते हैं, कहाँ से, जंगलों से, तो वो सरकार को, सरकार के सामने वो सारी चीज़ें पेश करते हैं कि इन सारी चीज़ों को बेच के उनका जो है वो उनका विकास भी किया जाता है, किसका, इनका कम्युनिटी का, किसका, आपके जो आदिवासी लोग हैं उनका विकास भी किया जाता है, और वो सारी चीज़ें निकल के आम लोगों तक भी पहुंचती हैं जो कि उनके लिए बेनिफिशियल हो सकती हैं, ठीक है, आम लोगों के लिए। तो इससे जुड़ी कई भी सारी थ्योरीज हैं, ये बहुत लंबा टॉपिक है, कभी हम फिर डिस्कस करेंगे। अभी क्वेश्चन ये है आपका, समझौता किसके साथ हस्ताक्षर हुआ, तो ये आपका हुआ अखिल भारतीय वनवासी काल कल्याण आश्रम के द्वारा, ठीक। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ प्रोवाइड करवा दी है, ये आप देख सकते हैं, ठीक। चलिए, अच्छा ये काम किसके ऊपर शुरू हुआ है, तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए आपको according to the M O U TRIFED and Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram will together implement Van Dhan Yojana. This is to be achieved through mobilisation of self help group, ठीक है। ट्राइफेड पार्क्स वन धन विकास केंद्र इसके अंदर काम करेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। अच्छा होगा क्या इसमें, देख से आप यहाँ देख सकते हैं कि मत्स्य पालन, fisheries, floriculture, animal husbandry and craft, जो भी सारी चीज़ें हैं जिनमें आदिवासी लोग ज़्यादा काम करते हैं, उन सारी चीज़ों को फैलाया जाएगा, उनके ऊपर काम किया जाएगा, ठीक है, और उनको इससे काम भी मिल जाएगा और ये सारी चीज़ें जो आगे भी आएंगी जो एक तरह से विकास के रूप में अग्रसर होंगी, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया, और इसको पॉज करके भी पढ़ सकते हैं आप, ठीक। Which company design central vista project, किस कंपनी ने केंद्रीय विस्टा प्रोजेक्ट परियोजना की तैयारी की, तैयार की है, तो H C B design planning and management private limited, C P Kukreja architect, Hafeez contractor, Sikka associate architect. अब आपको पता होगा, ये देखिए ये अभी तक की ऐसी news है जो जिसके ऊपर सबकी निगाहें थी, ये सबको पता होगा। इसमें क्या होगा, जो हमारी संसद भवन है उसको रीमैन्युफैक्चर किया जा रहा है, एक तरह से पुनर्विकास किया जा रहा है, उसका पुनर्निर्माण किया जा रहा है। ये सारी चीज़ें आपको पता होंगी, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ सकता है वो आपको मैंने यहाँ पे ला के दे दिया, ठीक है। पहले इसके ऊपर रोक लगी थी क्योंकि किसी ने जो रिट की थी, अपील की थी सुप्रीम कोर्ट से, वहाँ पे केस ले गए थे कि इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, क्यों इसको बनाया जा रहा है, इसके ऊपर क्यों इतना पैसा बर्बाद किया जा रहा है। अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ की ये स्कीम थी जिसके अंदर ये 2022 तक इम्प्लीमेंट हो जाएगी। इसका भूमि पूजन हुआ, पहले रोक लगी, फिर उसके बाद गवर्नमेंट ने परमिशन ली कि भाई हम केवल भूमि पूजन कर रहे हैं, इसकी परमिशन दे दी जाए, तो इसकी परमिशन मिल गई। लेकिन फिर उसके बाद जो केस है सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि हाँ आप इस पर काम कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपका जो आंसर हो जाता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर ये है, H C P design planning and management private limited. ये इस कंपनी को इसकी इसने जो ये प्रोजेक्ट है इसकी डिज़ाइनिंग की है, ठीक है। और ये इसके बिमल पटेल, ये इसके आर्किटेक्ट हैं इस कंपनी के। तो आपसे पूछ सकता है कि जो आपकी सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है, इसके आर्किटेक्ट कौन है, डिज़ाइन किसने किया है, तो विमल पटेल ने किया है, ठीक है। ये और ये बाकी की जो कंपनी है, ये देखिए आपको पता होगा कि गवर्नमेंट का जब भी कोई प्रोजेक्ट होता है तो उसके लिए बिडिंग लगती है। तो ये सारी इन तीन जो बाकी की तीन कंपनी हैं इन्होंने भी बिडिंग की थी, लेकिन जो प्रोजेक्ट मिला है इसको S C B design and planning को प्राइवेट लिमिटेड को मिला था डिज़ाइनिंग का, ये आपको याद रखना है। ठीक, ये नॉर्मल सी चीज़ें थी, मैंने आपको बता दी। क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट था वो भी मैंने बता दिया। और ये कंपनी कहाँ की, तो गुजरात की है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ये इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने बोला है कि ये आपका जो है द डेवलपमेंट और redevelopment of parliament will be done by August 2020 when India celebrated celebrates its seventy fifth Independence Day, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि 2022 तक जब पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस भारत मना रहा होगा उस टाइम पे हम ये जो है वो लॉन्च कर चुके होंगे, मतलब ये बना चुके होंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक। चलिए next, the world largest floating solar energy project is to be constructed at which river? विश्व की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर ऊर्जा है, फ्लोटिंग यानी नदी पर तैरती हुई, आप देख सकते हैं यहाँ पे नदी का पानी है और इसके ऊपर ये पैनल तैर रहे हैं सोलर ऊर्जा के। तो किस नदी पर बनाया जा रहा है, तो ये आपको पता होना चाहिए। और राइट आंसर आपका क्या है, नर्मदा रिवर, ये आपका राइट आंसर है, ठीक है। मैं आपको जूम कर देता हूँ। विश्व की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है, तो नर्मदा नदी पर किया जा रहा है। और नर्मदा नदी कहाँ पर है, तो ये एमपी में है, आपको पता होना चाहिए। और किस डैम के ऊपर किया जा रहा है, तो नर्मदा नदी में एक डैम बना है ओमकारेश्वर डैम, इसके ऊपर ये परियोजना जो है वो शुरू की जा रही है, ठीक है। चलिए, और वर्ड देखिए आपको यहाँ पे मैंने पिक्चर भी पेस्ट कर दी हुई है, Ministry of New and Renewable Energy world largest floating solar energy project to be constructed Omkareshwar dam on Narmada river, ठीक है, खांडवा डिस्ट्रिक्ट में है और मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। चलिए, आपका 600 मेगावाट का प्रोजेक्ट है ये, 2023 तक चालू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको लिख के दे दिया है मैंने, ये आपको याद रखना है। The world largest floating solar energy project to be constructed on at Omkareshwar dam on Narmada river and will be operational by 2023, ठीक है। चलिए next, recently which country started to buy food grains specially rice from India due to its attractive prices, ठीक। हाल ही में किस देश ने अपनी आकर्षक कीमतों के कारण भारत से खाद्यान्न विशेष रूप से चावल खरीदना शुरू किया है? आपके ऑप्शंस हैं श्रीलंका, बांग्लादेश, वियतनाम और चाइना। आपको क्या करना है, सिंपली वीडियो को पॉज करना है और आपको जो आप पेन पेपर लेके बैठे हो उसमें आपको राइट आंसर जो है वो, आपको जो राइट आंसर लगता है वो आपको वहाँ पे लिख लेना है। जब मैं आपको बताऊंगा तो आपको सही है तो अच्छी बात है, अपने आप को मार्क्स दीजिए, और आपको गलत है तो भाई इसको सही कर लीजिए, ठीक है, बस। चलिए, और इसका राइट आंसर क्या है, वियतनाम। वियतनाम को ने हाल ही में भारत से चावल खरीदा है। अब आपको मैं कुछ फैक्ट बता देता हूँ, ठीक। फैक्ट क्या है, फैक्ट को जान के आप बोलोगे ये फैक्ट है और ये सारी चीज़ें हो रही है। देखिए, अगर वर्ल्ड का सबसे बड़ा निर्यातक कंट्री माना, निर्यातक आपका जो एक्सपोर्ट होता है वो अगर चावल के मामले माना जाए तो ये वियतनाम ही है, ठीक है। वियतनाम, ठीक है, सबसे तीसरा निर्यातक है वर्ल्ड का। और आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आप पहला, पहला पूछता है, देखिए एक्सपोर्ट के मामले में अगर आप पूछता है तो कि राइस एक्सपोर्ट में फर्स्ट नंबर पे कौन है, तो इंडिया है। सेकंड नंबर पे कौन है, तो आपका थाईलैंड है। और थर्ड नंबर पे कौन है, तो वियतनाम है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे थर्ड पोजीशन है वियतनाम की एक्सपोर्ट के मामले में, लेकिन फिर भी ये इंडिया से चावल ले रहा है। क्यों ले रहा है मैं आपको बताऊंगा। इनको क्या लगा है भाई, इनको अभी हाल ही में इन्होंने जो बताए, जिस जो सोर्सेज हैं उनके बारे में पता चला कि वियतनाम को ये लगता है कि कोविड नाइन्टीन की जो क्राइसिस आई है उससे फूड की प्रॉब्लम हो जाएगी बहुत ज़्यादा, तो इसलिए इस सब चीज़ों को देखते हुए वियतनाम भारत से चावल खरीद रहा है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा, राइस एक्सपोर्ट कंट्रीज़ मैंने बता दी, इंडिया, थाईलैंड और वियतनाम, ठीक। कितना चावल मंगा रहा है, तो सेवेंटी थाउजेंड टन मंगा रहा है, ठीक है। अगर आपसे पूछता है राइस प्रोडक्शन के मामले में कौन सी कंट्री फर्स्ट नंबर पे, तो ये चाइना हो जाएगी। जो राइट आपका राइस चावल का प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा चाइना में होता है, सेकंड नंबर पे इंडिया में होता है और थर्ड नंबर पे होता है आपका इंडोनेशिया के अंदर। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, पता चल गई, ठीक। चलिए, और ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई ग्रीन रेवोल्यूशन के माध्यम से। आपका जो हरित क्रांति थी वहाँ के दो भी दो क्वेश्चन याद रख लीजिए। अगर आपसे पूछता है कि हरित क्रांति किसके द्वारा आई, हरित क्रांति का जनक कौन माना जाता है, स्वामीनाथन। स्वामीनाथन, स्वामीनाथन ये आपके इंडिया के हैं, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए, अगर आपसे पूछता है वर्ल्ड में किसके द्वारा आई गई, तो नॉर्मन बारलॉक, नॉर्मन बारलॉक इनके द्वारा वर्ल्ड में हरित क्रांति आई और इंडिया में हरित क्रांति आई स्वामीनाथन के द्वारा, ठीक है। ये जनक थे हरित क्रांति के, ग्रीन रिवॉल्यूशन के। चलिए, यहाँ पे कुछ फैक्ट दे दिए मैंने आपको, पढ़ना हो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, recently draft Arctic policy is implemented by which ministry. हाल ही में ड्राफ्ट आर्कटिक जो नीति है किस मंत्रालय द्वारा लागू की गई, तो ministry of environment, forest and climate change, ministry of earth science, ministry of external affairs. आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका question option number B, ministry of earth science के द्वारा ये लागू की गई है ड्राफ्ट आर्कटिक पॉलिसी। इसके अंदर क्या होगा ये इंपॉर्टेंट नहीं है और आपको मैंने फिर भी लिख के दे दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। वीडियो को पॉज करिए और पढ़ लीजिएगा इसको, ठीक है। ये मैंने आपको जूम इन कर दिया। चलिए next, according to I M D twenty twenty was eight eighteenth warmest जो आपका ईयर है on record since which year. I M D के अंदर यानी आपका जो इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, भारतीय मौसम विज्ञान जो आपका विभाग है, उसके द्वारा 2020 किस वर्ष से रिकॉर्ड पर आठवां सबसे गर्म साल था, मतलब इससे पहले कब सबसे ज़्यादा गर्म गर्म पड़ी थी, तो ये आपको बताना है। Nineteen ninety nine, two thousand two, nineteen ninety two and nineteen nine zero one.
एंड आपका राइट आंसर क्या है? 1901। मतलब जो भारत का जो सबसे ज़्यादा गर्म वर्ष था 2020, इससे सब इसकी जो गर्मी है इससे पहले ये 1901 में इतनी गर्मी पड़ी थी, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये आपसे पूछ सकते हैं, नॉर्मली क्वेश्चन आपको आंसर कर देना है। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा है, इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको लेके आ गया हूँ। अगर आपसे पूछता है कि फाउंडेशन कब हुई थी आईएमडी की, इंटर, जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, तो 1875 में हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। किसके अंतर्गत आता है? तो ये ministry of earth and science के अंतर्गत आता है। और हेड कौन है? तो मृत्युंजय मोहापात्रा इसके हेड है, ठीक। ये इंपॉर्टेंट था, मैंने आपको बता दिया। Recently Khelo India sports school launch in which state? देखिए यहाँ पे आपको कुछ news मैं आपको बता देता हूँ। ये आप देख सकते हैं फोटो, ये आपके जो खेल मंत्री मंत्रालय के मंत्री हैं, स्पोर्ट्स एंड यूथ मिनिस्ट्री के मंत्री हैं किरण रिजिजू जी। इन्होंने हाल ही में असम के अंदर खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल की शुरुआत की है, ठीक। चलिए ये देखिए, केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री ने श्री किरण रिजिजू ने हाल ही में असम राइफल्स, कहाँ पे? असम राइफल्स जो पब्लिक स्कूल है वहाँ पे खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल को लॉन्च किया है। इसमें क्या होगा? देखिए इसमें क्या होगा, the government of India will bear the expensive expenses of the students in Khelo India Sports School. It include expenses of education, boarding, lodging, competition, exports. यहाँ पे जितने भी जो भी बच्चे यहाँ पे एडमिशन लेंगे उनमें जितना भी एजुकेशन का खर्च है वो सब इंडियन गवर्नमेंट उठाएगी, ठीक है। चलिए अगर आपसे पूछता है खेलो इंडिया स्पोर्ट्स जो स्कूल है वो कब से शुरू की गई उसने, तो ये on thirty first January twenty eighteen prime minister Narendra Modi inaugurated Khelo India school games at opening ceremony based on Guru Shishya tradition held at Indira Gandhi arena. ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए question number thirty, what is the full form I S T, यानी I S T का फुल फॉर्म क्या है? यहाँ पे मैंने आपको दे दिया, Indian standard temperature, Indian standard time, Indian standard term, ये नन ऑफ this. तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। I S T का फुल फॉर्म क्या है? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, यानी भारतीय मानक समय, ठीक है। चलिए इसे इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट हैं, ये मैंने आपको दे दिए हैं, आप पढ़ लीजिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछता है कि how many time zones are India, तो यहाँ पे केवल एक टाइम जोन काम करता है। India currently has just one time zone, sorry Indian standard time यानी I S T. अगर टाइम जोन पूछता है तो एक ही टाइम जोन है, ठीक है। और it use to two time two time zones through Bombay time and Calcutta time. First establish in 1884 during the British Raj. ये पहली बार ब्रिटिश राज के दौरान शुरू किया गया था अठारह सौ चौरासी में, ठीक है। हो गए आपके थर्टी क्वेश्चन एंड, और यहाँ पे ये साइड स्लाइड रही आपकी क्वेश्चंस की।
ठीक है, यहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के सुना देता हूँ जल्दी से। ये आपका पहला question, Uber Cup is related to which game. Uber Cup जो है आपका किस खेल से संबंधित है, और what is the motto of International Red Cross and Red Crescent movement, इसका मोटो क्या है। जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में दिया था और डीआरडीओ का मोटो है, यहाँ पे आपको इसका मोटो बनाना है। Recently the country whose navy has officially installed submarine I N S Sindhuvir. Where was the first conference of non aligned nation held? And the last question is which state government that passed the bill to convert government Madras into schools, sorry Madras, um, madrasas into schools. हाल ही में किस सरकार ने ऐसा बिल पारित किया जिसमें मदरसे जो भी होते हैं मुस्लिम कम्युनिटी वाले उनको बदल के स्कूल में कन्वर्ट किया जाएगा, ये आपको बताना है। ठीक है, चलिए next, VOC 2021 12 1 first detected in which country. इसका मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, फुल इन्फॉर्मेशन मैंने आपको पढ़ाई थी इसके बारे में, या आपको पता करना, अ, देखना हो तो वीडियो देख लीजिएगा लास्ट वीडियो वाला हमारा। ठीक है, चलिए ये वीडियो आपको Sunday Sunday प्रोवाइड की जाती है और जल्दी ये हम आपको, अ, और ज़्यादा प्रोवाइड करवाने लगेंगे। ठीक है, चलिए question number thirty first and the right answer is South Africa. South Africa में फर्स्ट बार डिटेक्शन हुआ था इसका। वो अभी वो क्या है, ये एक प्रकार है किसका, कोविड नाइन्टीन का, और इसका, अ, नाम क्या है, वेरिएंट ऑफ कंसर्न। ठीक है, National Institute of Virology Pune ने वो ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेल्व वन को सफलतापूर्वक अलग कर दिया था। एक तरह का स्ट्रेन था। स्ट्रेन क्या होता है, जैसे देखिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, ये आप देख सकते हैं, ये कोविड, अ, ये आपको क्या दिख रहा है, चमकता हुआ सूरज, चमकता हुआ सूरज नहीं भाई, ये आपका कोविड नाइन्टीन का एक तरह से स्ट्रक्चर है, एक देख, देख सकते हैं। ये आपको इस तरह से दिख रहा होगा, यहाँ पे मैंने आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ये देखिए आपको इस तरह से दिख रहा है। इसमें क्या है कि ये जो स्पाइक्स निकली हुई हैं इसके अंदर से, ये स्पाइक्स, ये नए वाले स्ट्रेन में ये स्पाइक्स कुछ ज़्यादा ही निकल आई थी, और जो आपकी, अ, इसको मार, ये आपको मारने की क्षमता इसके अंदर ज़्यादा आ गई थी, ये ज़्यादा इफेक्टिव हो रहा था, अ, जो आपके ह्यूमन बॉडी में प्रॉब्लम, अ, क्रिएट कर रहा था। ठीक है, बस इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए पर्याप्त है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग अंडर विच मिनिस्ट्री, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ओ यहाँ पे आपके दो दो क्वेश्चन आ गए क्या भाई, तो ये क्वेश्चन आपका हो गया होमवर्क। ठीक है, ये आपका हो गया होमवर्क, और आपके क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा इस वाले क्वेश्चन का। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग अंडर विच मिनिस्ट्री, किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है? Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Ministry of Food Processing and Industry, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare. Right answer आपका आपका ये question number, option number A, ministry of fisheries animal husbandry and dairying, ठीक है। इसके मिनिस्टर कौन है? तो आपको देख फोटो मैंने इसीलिए लगा दी है, गिरिराज सिंह चौहान इसके मिनिस्टर हैं, ठीक। अच्छा, ये जो बी और सी मिनिस्ट्री दी है मैंने आपको, ministry of food processing and industry, ministry of agriculture and farm farmers welfare, इसके राइट आंसर एक ही मिनिस्ट्री के हैं, मिनिस्टर हैं, कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर, ठीक है। चलिए, इसमें हुआ क्या है, देखिए राष्ट्रीय कामधेनु आयोग का गठन हुआ था कि ये पशुपालन को किस तरह से व्यवस्थित किया जाए और गायों की नस्लों में सुधार और गो हत्या पर प्रतिबंध उठाने के, प्रतिबंध के लिए उठाने लगाने के लिए कदम उठाया गया था। अभी क्या हुआ है तो देखिए राष्ट्रीय कामधेनु आयोग जो है वो एक क्विज, ऑनलाइन क्विज ऑर्गेनाइज करवा रहा है। अभी इसके जो रजिस्ट्रेशन है वो खुले हैं, आपको राष्ट्रीय कामधेनु आयोग डॉट कॉम सर्च करना है और वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं इन सारी चीज़ों के बारे में। तो इससे क्या होगा, ये क्विज इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसमें सर्टिफिकेशन भी दिया जाएगा और प्राइज़ मनी भी दी जाएगी, जिससे क्या है लोग ज़्यादा प्रोडक्टिव हो सकें और लोग ज़्यादा जानकारी रख सकें गायों के बारे में, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में होगा। देखिए अब यहाँ पे लिखा है the exam will infuse curiosity to all Indians about the cow and make them aware to of business opportunities and explored potential a cow can offer after it stop giving milk, ठीक है। चलिए, recently biodigester technology has been developed by which of this. हाल ही में बायोडिजास्टर टेक्निकी, डाइजेस्टर टेक्निकी जो है तकनीकी, इसमें से किसके द्वारा विकसित की गई? इंडियन रेलवे, बेल और डीआरडीओ, यानी Bharat electrical limited, Indian railway और डीआरडीओ किसके द्वारा की गई? तो भाई ये आपको यहाँ पर राइट आंसर पता होना चाहिए, ये डीआरडीओ के द्वारा की गई, ठीक है। अच्छा, और मैं आपको बता दूँ तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। देखिए हमारे जो हम्म, यहाँ पे देखिए जो हमारे मिलिट्री के जितने भी आपकी जो मिलिट्री होती है, सॉरी एक सेकेंड, हम्म, आपकी जो मिलिट्री होती है और कई बार ऊँचे स्थानों पर बहुत ज़्यादा जो बॉर्डर वगैरह में रहती है, उनको क्या होता है, प्रॉब्लम होती है। किसमें प्रॉब्लम होती है? उनको जो भी दैनिक क्रियाएं होती हैं उनको करने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वहाँ पे ये सारी चीज़ें सोर्सेज अवेलेबल नहीं होते, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इन सब चीज़ों को लेके। तो हाल ही में डीआरडीओ ने एक टेक्निक है बायोडिजेस्टर टेक्निक, इन्होंने इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए ये higher aptitude in Himalayan regions, उनको वहाँ पे प्रॉब्लम ना हो इसके लिए ये जो टेक्नोलॉजी वो जो है वो डेवलप की है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आपको सिर्फ इतना पूछेगा कि आ, किसने की है, तो डीआरडीओ ने की है। और दूसरी चीज़ किसके द्वारा मिल के की है, तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए महा मेट्रो के द्वारा इन्होंने ये महा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के द्वारा इन्होंने ये जॉइंट वेंचर था। It is a joint venture company of the government of India and government of Maharashtra, इसके द्वारा इन्होंने मिलके ये किया है, ठीक है। चलिए, और टेक्निक किस टेक्निक का यूज़ करेंगे, तो ये एम के टू Advance biodisaster M K two technique का ये लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विच स्टेट और UT government recently issued guidelines to reduce the weight of school bags of students. किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने हाल ही में छात्रों के स्कूल बैग को कम करने के लिए निर्देश, दिशा निर्देश जारी किए हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा दिल्ली गवर्नमेंट, दिल्ली सरकार के द्वारा ये किया गया है, गाइडलाइंस जारी की गई हैं। इतना क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, ज़्यादा नहीं पूछेगा, ठीक है। Next, according to the report of global economic prospect, how much percentage will the Indian economy recover in 21-22, ठीक है। चलिए, अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि जारी किसके द्वारा होती है, तो ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की जाती है, क्या? ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि अगर वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ये वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ये वाली रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो ये वाली रिपोर्ट जारी करता है आईएमएफ, यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। और आपका जो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट है ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की जाती है, ठीक है। ये दोनों आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए, ठीक। अब मैं क्वेश्चन पे वापस चलता हूँ। क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपसे कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट की रिपोर्ट में अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था 2021-22 में कितने परसेंट ठीक होगी, तो ये आपका 5.4% आपका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी, इतने परसेंट ठीक होगी। लेकिन 2020-21 में इन्होंने बताया कि कितने परसेंट श्रिंक होगी, इतने परसेंट कम होगी, तो 9.6% की बढ़त, मतलब नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट की दर से ये गिरेगी इकॉनमी, ठीक है। किसने बताया? ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट ने बताया, लेकिन 5.4% की दर से ये बढ़ेगी भी 21-22 में, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अबाउट वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक के बारे में जान लीजिए। हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है, यूएस के अंदर। प्रेसिडेंट डेविड मालपास हैं। प्रेसिडेंट, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन किसके अंदर काम करता है? तो वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर काम करता है। एस्टैब्लिशमेंट कब हुई थी, फाउंडेशन कब हुआ था? जुलाई 1944 में हुआ था, ब्रेटन वुड सम्मेलन के अंदर, ठीक। फाउंडर्स कौन है? तो जॉन मेनार्ड केनेस और हैरी डेक्स्टर वाइट इसके फाउंडर हैं, ठीक है। Next, recently Ujala scheme has completed 6 year, it was launch to provide which of the following at affordable prices. हाल ही में उजाला योजना को 6 साल पूरे हो गए हैं। ये निम्नलिखित में से कौन सा सस्ती कीमत पर उपलब्ध, किसे सस्ती कीमत पर उपलब्ध कराने के लिए लॉन्च किया गया था? Home loan, LED bulb, gas cylinder और नन ऑफ दीज। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है, फैक्ट है, उसके बारे में भी हम आपसे डिस्कशन करेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे अगर उजाला स्कीम के बारे में बात करता है तो उजाला स्कीम किसके लिए लॉन्च की गई थी? उजाला स्कीम लॉन्च की गई थी आपको एलईडी बल्ब सस्ते दामों पर दिलाने के लिए। क्यों दिलाने के लिए? इससे जो है वो एनवायरनमेंट में भी काफ़ी बदलाव हुआ है और जो बिजली की बचत है वो भी कई बार बहुत देखी गई है। यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में अगर आपसे उजाला का फुल फॉर्म पूछता है तो मैं आपको उजाला का फुल फॉर्म में यहाँ पे लिख देता हूँ। उजाला का फुल फॉर्म क्या होगा? उन्नति ज्योति बाय अफोर्डेबल Affordable LED, LED for all, all. ये आप राइटिंग में मत जाइएगा, ठीक है, आपको मैंने लिख के बता दिया है, हालांकि लिखता नहीं हूँ मैं और ऐसे ही बता देता, लेकिन मैंने लिख दी है। उजाला का अगर आपसे फुल फॉर्म पूछा जाता है तो आप बता दीजिएगा Unnati Jyoti by affordable LED for all, ये आपका फुल फॉर्म है उजाला का। छः साल पूरे हो गए, तो मतलब लॉन्च कब हुई थी ये आपको बताना चाहिए। तो ये लॉन्च हुई थी एक मई दो हज़ार पंद्रह को, एक मई दो हज़ार पंद्रह को ये योजना जो है वो लॉन्च हुई थी, उजाला स्कीम, ठीक है। इसके अंदर एक और योजना भी लॉन्च हुई थी, स्कीम लॉन्च हुई थी, उसके बारे में मैं अगली स्लाइड में आपको बताऊंगा। देखिए ये दो आपके वहाँ पे लॉन्च हुई थी। अच्छा, इंपॉर्टेंट जो है वहाँ पे देख लीजिएगा, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ। ये दो यार लॉन्च हुई थी, उन-, उजाला आपकी Unnati Jyoti for affordable LED for all और एस एल एन पी यानी street lighting, lightning national programme, ये दो योजनाएं जो शुरू की गई थी, ठीक है। चलिए, अच्छा इंपॉर्टेंट और आपसे क्या पूछ सकता है, तो ये देखिए अगर आपसे पूछता है उजाला ज्योति किसके बदले में लॉन्च की गई, तो यहाँ पे बजट लैंप योजना जो थी इसको रिप्लेस करके ये योजना शुरू की गई थी एक मई दो हज़ार पंद्रह को, ठीक। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए और इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने यहाँ पे मेंशन कर दी, वो आप पॉज करके वीडियो को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और रिव्यू ज़रूर दीजिएगा कि ये वीडियो कैसी रही है ना, और क्या-क्या क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। देखिए आप रिव्यू देते हैं तो मेरे को भी लगता है कि हाँ आप पढ़ रहे हैं और सही से पढ़ रहे हैं। अगर वीडियो आपको लिए हेल्पफुल लग रही हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, ठीक है। और ये पीडीएफ देखिए मैंने आपको दिखा रहा हूँ, आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड करवाई हुई है मैंने आपकी, और भी जो भी किसी भी चीज़ में आपकी इन्फॉर्मेशन पूछी जाती है, तो अगर आपको ये पीडीएफ परचेज़ करनी है तो वीडियो परचेज़ करने के लिए मैं आपको शुरुआत में ही बता चुका हूँ क्या करना है। आपको इस नंबर पर टेलीग्राम में मैसेज करना है, याद रखिएगा कॉल मत करिएगा, और इस पीडीएफ से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी वहाँ पे। सिंपली आपको फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना है, आपको सारी पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी पेड पैकेज के अंदर, ठीक है। चलिए, the government of India and the government of West Bengal recently signed a one hundred five million American agreement with whom? किसके द्वारा ये, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल के द्वारा एक सौ पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर का जो अमेरिकी समझौता पर हस्ताक्षर किए गए हैं, किसके द्वारा? तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा वर्ल्ड बैंक, ठीक है। वर्ल्ड बैंक और भारत सरकार और पश्चिम बंगाल सरकार के अंदर क्यों किए गए, तो भाई ये आपको बता दूं मैं, इसमें पोर्ट्स को डेवलप किया जाएगा, है ना, जो जल मार्ग है उनको डेवलप किया जाएगा ताकि जो यहाँ से सारी चीज़ें माल ढुलाई वगैरह होती हैं, जो भी सारी चीज़ें होती हैं वो आराम से हो सकें, ठीक। चलिए, भारत गृह रक्षा policy released by which of these statutory body?
भारत गृह रक्षा नीति इनमें से किस वैधानिक निकाय द्वारा जारी की गई? आरबीआई, आईआरडीएआई, नीति आयोग और none of these. And the right answer is आपका 38, क्वेश्चन नंबर 38, और राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा आईआरडीएआई, ये राइट आंसर हो गया आपका, ठीक है। इसके द्वारा भारतीय, भारत गृह रक्षा नीति का व-, जारी की गई, ठीक है। चलिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी ये पॉज करके पढ़ लीजिएगा। जो इंपॉर्टेंट था मैं आपको बता देता हूँ कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूर पढ़ लीजिएगा। Recently an international team of researchers led by University of Oxford has developed which method of survey. हाल ही में ऑक्सफोर्ड की विश्वविद्यालय के नेतृत्व में शोधकर्ताओं की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने सर्वेक्षण की कौन सी विधि विकसित की है जो आपकी सर्वे, सर्वे होता है, खासकर एनिमल सर्वे होता है जो, इसके लिए ये शुरू की, मतलब ये मेथड निकाला गया है जो एनिमल सर्वे होता है, किसके लिए, मतलब किस टेक्निक का यूज़ करके हाल ही में कौन सी नई टेक्निक यूज़ की गई है। Aerial survey, colouring survey and AI based survey. Right answer क्या है जल्दी बताइए। जो आपके एन-, अ, जो एनिमल के सर्वेज होते हैं उनमें उनको काउंट करने के लिए कौन सी टेक्निक, नई टेक्निक का यूज़ किया गया है? राइट आंसर आपका ए आई बेस्ड सर्वे। जो आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सर्वे होते हैं उनका यूज़ किया गया है। किसने यूज़ किया है? तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक रिसर्च की टीम थी, उन्होंने यूज़ किया गया, ठीक है। चलिए next, which of the following recently announced operational guidelines to payment infrastructure development funds. निम्नलिखित में से किसने हाल ही में भुगतान और संरचना विकास निधि को प्रसाद-, परिचालन दिशा निर्देशों की घोषणा की है? वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, आरबीआई या none of these. Question number 40 and the right answer is RBI, ठीक है, आरबीआई। चलिए इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा इसको। नेक्स्ट, ये आपका 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए और ये आपकी आ गई स्लाइड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? लिविंग बिहाइंड यानी मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर who has become the richest person in Asia. Asia के अंदर सबसे रिचेस्ट पर्सन कौन बना है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है who has been awarded the ICC spirit of the cricket award of the decade by ICC. इस क्वेश्चन का आंसर अगर आपने लास्ट वाला वीडियो देखा है हमारा तो आपको आंसर ये पता होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, the state in which India's first lithium refinery will be set up in. Bharat की पहली लिथियम रिफाइनरी कहाँ पे सेटअप की जा रही है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है the union cabinet approve the export of missile system on 30 December 2020। ये भी अगर आपने लास्ट स्लाइड हमने लास्ट हमारी वीडियो देखी है तो वहाँ पे आपको इसका आंसर बताया था हमने, इसके बारे में फुल एक्सप्लेनेशन दिया था हमने, आपको आंसर पता होगा, ठीक। Recently the state government has announced to build the world largest hockey stadium. इसका आंसर आपको करना है। ये 5 क्वेश्चन रहे और फिर से हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर।
नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, sorry next question, question number 14, the Reserve Bank of India recently formed an advisory counselling under which of the following former deputy governor to advise the director of the central bank on supervisory college. भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में पर्यवेक्षक कॉलेजों पर केंद्रीय बैंक के निदेशक को सलाह देने के लिए निम्नलिखित में से किस पूर्व डिप्टी गवर्नर के तहत एक सलाहकार परिषद का गठन किया है? M Rajeshwar Rao, D doctor M D Patra, M K Jain और एन एस विश्वनाथन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एम एन एस विश्वनाथन। इनके अंदर ये डिप्टी गवर्नर थे, पूर्व डिप्टी गवर्नर थे। और इसके अंदर किया क्या जाएगा? तो इसके अंदर कुछ नहीं किया जाएगा। तो जज super supervisory college were establish for six bank, ये सिक्स बैंक के लिए इस्टेब्लिश की जा रही है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे आप पढ़ लीजिएगा ये सिक्स बैंक कौन कौन से हैं और किस लिए की जाएगी। तो the council will develop appropriate teaching methods. The council will also benchmark the programs with the international standards and improve the teaching method. Teaching method सही हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको कुछ गवर्नर लेके आया हूँ, तो ये आप ये भी देख लीजिएगा। <clears throat> आरबीआई गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। इसके अलावा तीन डिप्टी गवर्नर हैं, कौन कौन है? M Rajeshwar Rao, doctor M D Patra और एम के जैन। और ये आपके बीपी कानूनगो थे, कौन? तीन चार दो हज़ार सत्रह में, ये भी अभी भी हैं, ठीक है। और एन एस स्वामी जो आपके विश्वनाथन थे, ये चार सात दो हज़ार सोलह से इकतीस तीन बीस तक, ये पूर्व ये हो गए, ठीक है। अभी ये नहीं, पूर्व डिप्टी गवर्नर थे आपके, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है, Kishan Reddy commission committee is related to which of the following. Kishan Reddy समिति निम्नलिखित में से किसके द्वारा संबंध, किससे संबंधित है? तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। जल्दी जल्दी करते हैं आप, और राइट आंसर आपका prevention of cultural and language, culture and language इसके द्वारा ये संबंधित है। और ये कहाँ पे शुरू की जा रही है? तो ये लद्दाख के अंदर संस्कृति और जो वहाँ की भाषा है उन सभी के एक तरह से रक्षा के लिए ये शुरू की जा रही है। वहाँ की संस्कृति को इन्हें बढ़ाएगी। और इसके द्वारा ये कौन सी कमेटी और इसको ऑपरेट कौन करेंगे? तो जी किशन रेड्डी द्वारा ये ऑपरेट की जाएगी, ये चलाई जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप पढ़ लीजिएगा, ठीक। ये मैंने पॉज कर दे दिया आपको, पॉज करके पढ़ लीजिएगा। Who is the chairperson of National Board of Wildlife? राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? President, vice president, prime minister या environment, ministry of environment. Video को पॉज करिए, पेन पेपर जो आप लेके बैठे हैं उसमें आपको आंसर नोट डाउन कर लेना है। And the right answer is prime minister. ये प्राइम मिनिस्टर इसके हो गए चेयरपर्सन। अगर आपसे पूछता है वाइस चेयरमैन कौन है, तो वाइस चेयरमैन होते हैं इसके मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, जो मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट होते हैं, जो भी पर्यावरण मंत्री होते हैं, यानी इस समय प्रकाश जावड़ेकर इसके वाइस प्रेसिडेंट होंगे। और प्रेसिडेंट कौन होगा, आप एक तरह से बोल सकते हैं चेयरपर्सन कौन होगा, तो चेयरपर्सन होंगे प्राइम मिनिस्टर, जो कि नरेंद्र मोदी जी हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए।
और national board for wild life एक वैधानिक निकाय है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि 2003 के अंदर किसके अंतर्गत आई थी, जो आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 था, इसके अंतर्गत आई थी। Question number 45, India and France held their annual strategic dialogue in, कहाँ पे ये वार्ता आयोजित हुई? तो ये दिल्ली के अंदर हुई। ये चीज़ आपको बताना चाहिए। ये आपके फ्रांस के प्रेसिडेंट है, मैंने आपको लास्ट वाली स्लाइड में आपको क्वेश्चन आंसर में दिया था, इमेलियन माइक, इमैनुअल माइक्रोन, मैक्रोन, ठीक। नेक्स्ट, यहाँ पे कुछ वार्ता वगैरह हुई है और ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आप देख लीजिएगा। Prime Minister Narendra Modi recently dedicated the Rewari Madar section of which corridor, जो रेवाड़ी मदार खंड को समर्पित किया है, ये किसके द्वारा समर्पित किया है? आपको मैंने जो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर थे इनके बारे में वीडियो में बताया था, लास्ट वाली वीडियो, अगर आपने नहीं देखी तो चैनल पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आपको बता दूं मैं, ये आपका राइट आंसर है 45 का, क्वेश्चन नंबर 45 का आपका सी, जो आपका western freight dedicated freight corridor है, इसका जो है अनावरण किया है रेवाड़ी मदार खंड के अंदर, ठीक है। ये कहाँ से कहाँ तक है? तो ये हरियाणा से होकर राजस्थान के अंदर निकलेगा। ये आपको मैंने कुछ इंपॉर्टेंट दे दिया है। 227 किलोमीटर का है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। डेढ़, ये आपका डेढ़ किलोमीटर का जो भी कंटेनर ट्रेन है वहाँ पे देख, ठीक है। ये डबल स्टैक के कंटेनर है। Next, food prices index released by which of these, खाद्य मूल्य सूचकांक इनमें से किसके द्वारा जारी किया गया? तो यहाँ पे जारी किया गया है या फूड और एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किए गए, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप देख लीजिएगा, और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करवा देता हूँ। ये रही आपकी इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेशन कि हेडक्वार्टर कहाँ है इसका, रोम इटली में है, फाउंडेड 16 अक्टूबर 1945 में, ठीक है। पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन आपको पूछेगा नहीं, एरिया पूछेगा तो यूरोप के अंदर है ये, और डायरेक्टर कौन है आपके, क्यू डोंग्यू इसके हेड हैं, जनरल है, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन आज का, recently which of these flagged off the first double stack long haul container train, मतलब जो आपकी double stack long haul container train है इसको झंडी किसने दिखाई थी? तो नरेंद्र मोदी जी ने इसको झंडी दिखाई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ से कहाँ तक है तो ये आपको यहाँ पे मैंने दे दी है, ठीक है, ये आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये ही आपकी स्लाइड जो मैंने आपको क्वेश्चन आंसर दिए थे, मैं आपको जूम करके एक एक क्वेश्चन को पढ़ाता हूँ और मैं आपको उनका नाम बता देता हूँ जिन्होंने इसके सही, इन सभी के मोस्ट ऑफ के, मतलब मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस के सही आंसर किए थे। इनका नाम था, इनका नाम तो नहीं वहाँ पे लिखा था, लेकिन आईडी मैंने पढ़ी हुई थी, दुर्गा माँ करके आईडी थी इनकी, और इन्होंने बहुत अच्छे, अच्छा ये मैंने रिस्पांस दिया कि इन्होंने बहुत ज़्यादातर क्वेश्चन के आंसर इनको पत, इनको पता थे और कमेंट सेक्शन में इन्होंने बताया भी था। और इन्होंने क्वेश्चन किया, जैसे मैंने आपको बी आर सी का फुल फॉर्म पूछा था, तो इन्होंने बी आर सी के फुल फॉर्म के अंदर किस ईयर वो लाया गया था, एस्टेब्लिशमेंट डे उन्होंने भी बताया था, ईयर भी बताया था, ये काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। चलिए ये इनका ये जो मैंने आपको आईडी बताई तो भाई आप देख लीजिएगा, और आप जो भी हो आप सही जा रहे हो, और इसी तरह Prepration करो अपनी, काफ़ी अच्छा लगा मेरे को, ठीक है। चलिए डाउट्स के लिए आप डाउट्स भी बताइएगा कौन कौन से किस किस चीज़ में आपको प्रॉब्लम हो रही। तो देखिए हम एक एक करके क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। मैंने आपको बताया था what is the full form of Wipro, तो विप्रो का फुल फॉर्म देखिए पहले ये कंपनी आई थी जो आपके रिफाइनरी रिफाइंड वाले हैं उनके काम करने के लिए आई थी, बाद में बाद में ये आए आपकी टेक कंपनी बनी थी। तो पहले विप्रो क्या थी, जो आपकी रिफाइनरी कंपनी थी, तो पहले इसका फुल फॉर्म क्या था, Western India Palm Refined Oil Limited, ये इसका फुल फॉर्म था। What is the motto of DRDO, तो बलस्य मूलम विज्ञानम है। Who is the president of France, तो ये आपके इमैनुअल मैक्रोन थे, ठीक है। और what is the capital of Uttarakhand, यहाँ पे अब मैंने बोला था कि ट्रिकी क्वेश्चन है, तो देखिए इन्होंने देहरादून बताया था, देहरादून बिल्कुल सही है, लेकिन आपसे देहरादून के अलावा यहाँ पे दो राजधानियाँ हैं, कैपिटल दो हैं, कैपिटल कौन कौन से हैं, देहरादून और गैरसैंण। इनमें से एक ग्रीष्मकालीन है और एक शीतकालीन, तो आपको यहाँ पे बताना है ग्रीष्मकालीन कौन है और शीतकालीन कौन है। मैंने आपको बताया था ट्रिकी क्वेश्चन है, तो यही ट्रिकी क्वेश्चन थे कुछ, मैंने आपको आगे भी बताऊँ कौन कौन से थे और कौन। Who is the president of Sri Lanka, तो गोटाबाया राजपक्षे हैं। सीईओ ऑफ सेल, तो सीईओ ऑफ सेल कौन है, सोमा मंडल है। इस स्लाइड में मैंने बताया था ट्रिकी क्वेश्चन, ट्रिकी क्वेश्चन यही वाला था। क्या था इसके अंदर, क्यों मैंने ट्रिकी बोला था, क्योंकि ये पहली सेल की पहली आ, महिला चेयरपर्सन थी, ठीक है, सीईओ थी, इसलिए ये ज़्यादा कुछ पूछा जा सकता है आपसे। Who is the new CAG of India, Girish Chandra Murmu है, और गिरीश चंद्र मुर्मू इसके पहले उपराज्यपाल भी थे, कहाँ के, जम्मू कश्मीर के। और अभी कौन है, मनोज सिन्हा है। अगर आपसे पूछता है कि जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन है, तो पहले उपराज्यपाल के रूप में भी गिरीश चंद्र मुर्मू आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। Who is the lieutenant governor of Jammu Kashmir, मैंने आपको बताया मनोज सिन्हा जी हैं। Next question, who has won the scientist of the year award, तो ये आपके हेमंत कुमार पांडे हैं, ठीक है। Next, who is appointed recently as the DGP of Andaman and Nicobar, तो सत्येंद्र गर्ग हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ मैं आपको। Who is the owner of SpaceX, तो एलन मस्क हैं, और स्पेस एक्स के अलावा ये टेस्ला कंपनी के भी आपके मालिक हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछता है जेफ बेजोस की कंपनी कौन है, तो इनकी ब्लू ओरिजिन कंपनी है, ये भी स्पेस के मामलों में ही काम करती है, तो ब्लू ओरिजिन कंपनी है जेफ बेजोस की, और स्पेस एक्स कंपनी है एलन मस्क की, ठीक। What is the tagline of SBI, तो एस बी आई की भी टैगलाइन क्या है, प्योर बैंकिंग नथिंग एल्स, सिर्फ बैंकिंग इस और कुछ नहीं, ये आपकी टैगलाइन हो गई एस बी आई की। What is the full form of BARC, तो Bhabha atomic and research centre इसका फुल फॉर्म हो गया। CEO of Serum Institute of India, तो आधार पूनावाला इसके राइट आंसर हो गए। And who is the governor of Uttar Pradesh, Anandiben Patel. यहाँ पे आपका जो ट्रिकी क्वेश्चन था ये वाला था, क्यों, क्योंकि आनंदीबेन पटेल एक कार्यकारी और भी राज्य है उसकी गवर्नर है, कौन सा राज्य है वो, तो वो है आपका एमपी।
पहले कौन थे कौन वहाँ पे गवर्नर? कल्याण सिंह थे, लेकिन उनकी डेथ हो गई थी अभी कुछ टाइम पहले, तो इसलिए वहाँ का भी कार्यकारी राज्यपाल के रूप में कार्य ये करने कौन? आनंदीबेन पटेल, ये आपको याद रखना चाहिए, ठीक। ये हो गया आपके तीन स्लाइड के पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है। और बहुत अच्छा लगा मेरे को कि आपने इन सारी चीज़ों को जो इतना अच्छे से लिया और इसके आंसर किए, ठीक है। और जिनकी भी आईडी है और उसको बहुत ज़्यादा बधाई कि आपने सही आंसर दिए थे, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट डेज़ के बारे में बात कर लेते हैं पहले हम। और इंपॉर्टेंट डेज़ में मैं आपको बता दूं, फर्स्ट जनवरी आपका इंग्लिश न्यू ईयर था, न्यू ईयर भी था, army medical corps establishment day भी था, और ग्लोबल फैमिली डे भी था, और वर्ल्ड पीस डे भी था। इतने सारे डेज थे एक जनवरी के दिन। फोर जनवरी ने आपको बताया वर्ल्ड ब्रेल डे था, सिक्स जनवरी वर्ल्ड वॉर ऑफेंस डे था, और एट्थ जनवरी को आपका African National Congress foundation day था। ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये आपको पीडीएफ जो मैंने दिखाई जिस पे मैं पढ़ा रहा था, ये आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको पीडीएफ पेड पैकेज ज्वाइन करना पड़ेगा, जो कि फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। Weekly current affairs for one day exams के लिए, और ये स्लाइड पढ़ने के लिए, मतलब ये सेशन देखने के लिए बहुत ज़्यादा थैंक यू सो मच। और आपका जो Prepration है वो बहुत ज़्यादा अच्छी चलती रही, आपको जो है वो जल्दी से सिलेक्शन मिले, ठीक है, ताकि आप बहुत ज़्यादा अपनी जो भी चीज़ें हैं उनको सही कर पाओ और सक्सेस की ओर बढ़ते रहो, ठीक है। पढ़ते रहिए, ये बात याद रखिएगा, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, ये टैगलाइन है, है ना। चलिए, ये पेड पैकेज को ज्वाइन कैसे करना है तो आपको ये मैंने यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे दी। इसके अलावा यहाँ पे नंबर भी फ्लैश कर रहा है, ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे नंबर भी फ्लैश कर रहा है, इसमें आपको मैसेज नहीं करना है, सिर्फ टेलीग्राम करना है, टेलीग्राम पे मैसेज करना है, और सॉरी कॉल नहीं करनी है, मैसेज करना है। अभी आप बोलोगे मैसेज भी नहीं करना है तो करें क्या, नहीं, सिर्फ मैसेज करना है आपको, कॉल नहीं करनी है। और यहाँ पे आपको वहाँ पे सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन इसकी मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और फिर बहुत सारे Current Affairs हम लेके आएंगे, और ये पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी आपको अगर पीडीएफ का पेड पैकेज लेना है तो, ठीक है। पेड पैकेज लेने के लिए क्या करना है मैंने आपको बता दिया। आपको फेसबुक में है तो आपको सर के फेसबुक पेज पे मैसेज करना है, सर का फेसबुक पेज है Kamlaksh jha के नाम से, वहाँ पे आपको मैसेज करना है, वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और इसके अलावा आप टेलीग्राम पे मैसेज करके भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. Video को लाइक ज़रूर कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Good bye.